बच्चों देखो, हमने लास्ट बॉन्ड एंगल किया था ना क्लास में, वी डिस्कस बॉन्ड एंगल, है ना। अब आते हैं ionic character in covalent bond. Guys इसका कोई एग्जांपल देगा? It is basically a polar covalent bond. एक ऐसा कोवेलेंट बॉन्ड जिसमें आयनिक कैरेक्टर है। आयनिक कैरेक्टर का मतलब स्लाइट चार्जेस आ रहे हैं। हम कहेंगे सीधा एग्जांपल एच सी एल, हाँ है ना। एच सी एल में क्या होता है? कोवेलेंट बॉन्ड है, लेकिन chlorine being more electronegative, it will pull the electrons towards itself. It will be something like this. हाँ है ना। क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ पुल कर लिए, इसकी वजह से क्लोरीन पे क्या आ गया? स्लाइट नेगेटिव चार्ज, हाइड्रोजन पे आ गया स्लाइट पॉजिटिव चार्ज। चार्जेस आने का मतलब ही ये है आयनिक कैरेक्टर आ गया, हाँ है ना। इनफैक्ट अगर हमारा पोलर कोवेलेंट बॉन्ड में पोलैरिटी जो पोलर है, पोलर नेचर है, वो बहुत ज्यादा बढ़ा दोगे तो हम बॉन्ड को कोवेलेंट के बजाय आयनिक बोल देंगे। तो हमें पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस एक सर्टेन वैल्यू से ऊपर होती है, हम बॉन्ड को आयनिक बोलते हैं, अदरवाइज हम पोलर कोवेलेंट बोलते हैं, और कम है तो हम उसे सिंपल नॉन पोलर बोल देते हैं। क्लियर है गाइस? समझ आया नहीं आया बच्चों? ऐसी स्टेट को this is known as polarise state, polarise state बोलते हैं इसे, ओके। और प्रोसेस को बोलते हैं polarisation, process is polarisation. Clear है गाइस? कोई डाउट यहाँ तक? और इस बॉन्ड को बोलते हैं पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। ओके बच्चों, अब हमने कहा एक ऐसा मॉलिक्यूल, एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें हमारे पास चार्जेस प्रेजेंट है, स्लाइट चार्जेस प्रेजेंट है। हाँ बेटा,
पोलर कोवेलेंट बॉन्ड वाले को बोलते हैं, राइट वाले का फिर लेफ्ट वाले का।
सेम ही तो है बेटा, उसी का तो मैंने स्ट्रक्चर बना रखा है, उसको मैंने बता रखा है कि एच सी एल में जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वो ऐसी नहीं है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड ऐसा नहीं है, ऐसा है, ठीक है। The electrons are not equally shared. Equally shared होता तो मैंने ये बनाया होता कि दोनों are equally shared between hydrogen and chlorine. <clears throat> यहाँ भी they are being pulled by chlorine. Okay, अब काम की चीज क्या है? अब मॉलिक्यूल जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस प्रेजेंट होते हैं उसको हम बोलते हैं डायपोल, इसको हम बोलते हैं डायपोल। जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस हैं separated by a distance, we call it a dipole बच्चों। Positive and negative charges separated by some distance, that is called a dipole. Guys, clear है यहाँ तक? और उसके साथ एसोसिएटेड होती है और डायपोल मोमेंट। डायपोल मोमेंट होती है उससे एसोसिएटेड। डायपोल से एसोसिएटेड क्या होती है? Dipole moment, defined as mu. ठीक है ना बच्चों? That mu is nothing but charge into distance. Charges Q क्या है बच्चों हमारा? Magnitude of charge.
Sir वो ब्रैकेट
हाँ बेटा, mu Q is the magnitude of charge, मतलब डेल, डेल इज क्यू। ठीक है ना बच्चों? And D is the distance between positive and negative charge. D is the distance between center of positive and negative charge. समझ में आया नहीं आया बच्चों? कोई डाउट यहाँ तक? क्लियर है यहाँ तक guys? Q is the magnitude of charge, basically जो हमारा डेल वैल्यू है, and D is the distance between the center of positive and negative charge. अब गाइस इसकी दो यूनिट हो गई, एक है सीजीएस यूनिट, एक है SI unit. CGS unit is debye. Dipole moment की सीजीएस यूनिट क्या है? Debye, denoted by D. Okay, जब हमें डायपोल मोमेंट डेबाई में चाहिए तो हमारा
डी के बाद क्या
D bracket
B
B Y D B Y E D E B Y E, one debye is, guys एक मिनट रुक जाओ, one debye is ten raised to power minus eighteen E S U centimetre. Ten raised to power minus eighteen E S U centimetre is one debye. इसका मतलब हम चार्ज किसमें ले रहे हैं? ई एस यू में, और डिस्टेंस किसमें ले रहे हैं? सेंटीमीटर में। क्लियर है गाइस? तो ये चार्ज की यूनिट, तो चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना होता है बच्चों? 1.6 into ten power minus nineteen coulomb with a negative sign obviously, हाँ है ना? मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ। यही ई एस यू में कितना होता है वो बता देता हूँ मैं। It is 4.8 into ten raised to power minus ten E S U.
क्लियर है गाइस? फैक्ट रिमेंबर, रटने का है। ओके गाइस, अब यहाँ पे मैं एक और चीज बता दूँ तुम्हें, डायपोल मोमेंट का हमने मैग्नीट्यूड देख लिया, मतलब we have seen dipole moment की वैल्यू क्या होती है, चार्ज इनटू डिस्टेंस। डेबाई में अगर चाहिए तो हमारा चार्ज हम लेंगे ईएसयू में, डिस्टेंस हम लेंगे सेंटीमीटर में, तो हमारा जो डायपोल मोमेंट आएगी वो आएगी ईएसयू सेंटीमीटर में, बाकी उसे कन्वर्ट कर देंगे हम डेबाई में। क्लियर है गाइस? मेरे ख्याल से क्लैरिटी अभी ज़्यादा आई नहीं होगी, थोड़ी बहुत दिक्कत है। ओके फाइन। और दूसरी यूनिट हमारी क्या है, कूलम मीटर तो होगी होगी। CGS unit is debye. What is going to be the normal SI unit? Charge low coulomb में, डिस्टेंस लो मीटर में। So you have got another unit coulomb metre. Okay guys, coulomb में हमारा this is the charge on electron in coulomb, और डिस्टेंस हमें जो भी दे रखा है उसको हम मीटर में ले लेंगे, तो कूलम मीटर में भी आंसर आ सकता है। ओके, अब आते हैं direction, direction of dipole moment. हमने कहा not only it has got magnitude, it has got a direction as well. Direction is from positive to negative end. Di-, direction of dipole moment is from positive to negative end. Clear है बच्चों? मतलब HCl के अंदर अगर हमें डायपोल मोमेंट दिखानी है, उसकी डायरेक्शन क्या है, it is like this, positive से नेगेटिव की तरफ। This is the direction of dipole moment. Clear है बच्चों? यहाँ तो कोई डाउट? क्लियर है? ओके, इसे हम क्या बोलते हैं, डायपोल, है ना बच्चों? Bond dipole, we also call it bond dipole. Dipole के बजाय बॉन्ड डायपोल भी बोला जाता है। अब यहाँ पे तो सिर्फ दो ही एटम्स थे, तो you had only one bond dipole. अगर मैं B E C L two लेता हूँ तो गाइस बेरिलियम पे क्या चार्ज होगा? Chlorine is more electronegative, you know that, हाँ है ना? इस पे माइनस डेल होगा, इस पे माइनस डेल होगा, इस पे क्या होगा, प्लस टू डेल होगा। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, अगर डेल माइनस क्लोरीन पे है तो बेरिलियम पे कितना होगा, प्लस टू डेल। मतलब डेल लिख देते हैं लेकिन actually it is plus two del. Getting the idea? दो डायपोल होंगे, एक इधर की तरफ एक इधर की तरफ। Now you need to understand कि हमारा यहाँ तक समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? हमारे पास दो बॉन्ड डायपोल हैं, we have got two bond dipoles in the molecule, in molecule. Clear है बच्चों? गाइस अब नेट डायपोल मोमेंट कितना होगा? That is the vector sum, vector sum of the dipole moments. Individual bond moment जो हमें दे रखी है, इंडिविजुअल बॉन्ड मोमेंट जो हमें दे रखी है, उनका वेक्टर सम करोगे तुम, ठीक है ना गाइस, तो you will get the net dipole moment.
हाँ वेक्टर सम, वही वेक्टर जो तुमने फिजिक्स में पढ़ा है। बॉन्ड डायपोल्स का वेक्टर सम करोगे, you will get the net dipole moment. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो ऑब्वियस सी बात है, it depends on the shape of the molecule. हमें पता तो होना चाहिए बी सी एल टू ऐसा दिखता है या ऐसा दिखता है, उसी हिसाब से तो तुम वेक्टर सम करोगे ना बॉन्ड डायपोल्स का, कि अगर ऐसा है तो हमारा नेट डायपोल मोमेंट किधर आएगा बच्चों? इधर। वेक्टर सम करेंगे हम बॉन्ड डायपोल्स का to get the net dipole moment. Result निकाल रहे हैं। क्लियर है guys? We are trying to find out the resultant of the bond dipole. उससे हम एक चीज बताते हैं, अभी क्या होता है, मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल में पोलर बॉन्ड है, समझ आ रहा है नहीं आ रहा बच्चों? मॉलिक्यूल में एक पोलर बॉन्ड है, हमें दिख रहा है। जैसे एच सी एल में एक पोलर बॉन्ड है और बी सी एल टू में दो पोलर बॉन्ड है। हम कहते हैं पोलर बॉन्ड होने से मॉलिक्यूल पोलर हो सकता है। मॉलिक्यूल पोलर तब होगा जब उसमें पोलर बॉन्ड होंगे, और दूसरा वो पूरा जो नेट डायपोल मोमेंट है वो जीरो नहीं आना चाहिए। मतलब पोलर बॉन्ड तो होना जरूरी है ही है पोलर मॉलिक्यूल के लिए, net dipole moment should not be equal to zero, it should be some particular value, कुछ वैल्यू आ जाए। अगर जीरो आ गई तो हम कहेंगे despite having polar bond the molecule is non polar. Polar bond तो है लेकिन मॉलिक्यूल नॉन पोलर हो जाएगा अगर वो सिमेट्रिकली अरेंज है और नेट डायपोल मोमेंट क्या आ गया है, zero. Dipole moment, dipole moment की वैल्यू तो इससे निकालते हैं जो मैंने बताया चार्ज इनटू डिस्प्ले, डिस्टेंस से, ठीक है ना बच्चों? हाँ, और उसका फिर हम रिजल्टेंट, रिजल्टेंट निकालने के लिए पूछा नहीं जाएगा, स्ट्रेस मत लो, मुझे पता है तुम्हारा। हाँ,
वाला जो
कौन सा बीच वाला ये? हाँ बिल्कुल, इसमें पोलर बॉन्ड दिख रहे हैं हमें, इसमें हमें पोलर बॉन्ड दिख रहे हैं, दो पोलर बॉन्ड है, दो बॉन्ड डायपोल है, लेकिन जो हमारा नेट मॉलिक्यूल है वो क्या आ जाएगा, नॉन पोलर। क्यों नॉन पोलर आ जाएगा? क्योंकि the dipoles are cancelling each other out. समझ में आया नहीं आया बच्चों? तो बी सी एल टू में तुम्हें पता होना चाहिए what is the shape of the molecule to identify if the molecule is going to be polar और नॉन पोलर। शेप पता होनी चाहिए, क्योंकि अगर हमने जो बी सी एल टू का दूसरा डायग्राम बनाया था, अगर वो स्ट्रक्चर होता तो B C L two would have been polar, और इस पर्टिकुलर डायग्राम से हमें दिख रहा है कि B C L two is non polar. हाँ या ना, कुछ समझ में आया नहीं आया बच्चों? क्लैरिटी आ गई ना? वेक्टर सम करते हैं। हाँ बेटा बोलो।
क्या कह रहे थे? कुछ बोला ही नहीं बच्चे। हाँ इधर ध्यान दो बच्चों, क्लोरीन है, फ्लोरीन है, इसमें क्या होगा? मतलब सपोज मैंने ऐसा बना दिया तो ऑब्वियसली बात है गाइस, दोनों की dipole moment is going to be, मतलब दोनों जो बॉन्ड डायपोल है उनका मैग्नीट्यूड सेम तो आने नहीं वाला, तो किसी एक डायरेक्शन में नेट डायपोल मोमेंट आएगी। इसका मतलब this is molecule is polar. Clear है गाइस? Good, that's nice. तो मैं एक चीज लिख दूं थोड़ा, जो मैंने भाई बताया है वो लिख भी देते हैं। तो ओवरऑल डायपोल मोमेंट, ओवरऑल या जिसको हम बोलेंगे नेट डायपोल मोमेंट। मजा आया नहीं आया बच्चों? ऐसे नहीं आया, कोई बात नहीं। नेट डायपोल मोमेंट इज, हाँ बेटा, is vector sum of dipole moment of all bond dipoles.
क्या लिखा overall?
It is a overall या net dipole moment is a vector sum of dipole moment of all bond dipole. बेटा मैंने स्टेटमेंट बोली है, पढ़ो और बताओ मुझे समझ आ गई या नहीं आ गई। ये वही चीज है कि वेक्टर सम हम कर देंगे सारे बॉन्ड डायपोल्स का to get the net dipole moment. Okay, अब इधर ध्यान दो बच्चों, शांति शांति गाइस, शांति रखो प्लीज प्लीज, शांति। Now molecules having bond dipoles, bond dipole तो होना जरूरी है ही है, can be classified into two types. Either the molecules having bond dipoles will be polar. अब हम पोलर बॉन्ड की बात नहीं कर रहे, पोलर मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं। We are talking about polar molecule और they might be non polar. यहाँ पे mu net is going to be zero और यहाँ पे mu net is not equal to zero. समझ में आया नहीं आया बच्चों? क्लियर हो गई ये चीज? And how do identify the molecule is polar या नॉन पोलर? हम कहेंगे भाई उसके लिए तो हमें स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, शेप पता होनी चाहिए। वो शेप जो कि हम कहाँ पे जाके पढ़ेंगे, हाइब्रिडाइजेशन में, जो कि आज की क्लास में हम कवर नहीं करने वाले। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे, नेक्स्ट क्लास में विल स्टार्ट विद इट। ठीक है गाइस, तो पोलर होने के लिए क्या जरूरी है? पोलर होने के लिए, पोलर मॉलिक्यूल होने के लिए दो चीजें जरूरी है।
बॉन्ड डायपोल होना और उनका नॉन जीरो होना नेट। पोलर मॉलिक्यूल के लिए तुम्हारे पास बॉन्ड डायपोल तो होने जरूरी है ही है, एंड उनका जो नेट है that should not be equal to zero. Clear है गाइस? कोई डाउट यहाँ तक? जैसे और एग्जांपल लेते हैं, ये स्ट्रक्चर्स बाद में करेंगे, ये स्ट्रक्चर आए कहाँ से, अभी मैं सिर्फ स्ट्रक्चर बना रहा हूँ। बी सी एल टू क्या आएगा? Mu net is going to be zero. इसका बताना बच्चों गाइस, ये मैंने बनाया है and I am assuming symmetry, symmetry in the sense कि ये 360 डिग्री है, तो ये वाला एंगल कितना निकल के आने वाला है बच्चों? 120। Now just tell me इसका जो नेट है वो जीरो आएगा या नॉन जीरो आएगा? तीन है जो vectors which are at angle of 120 to each other, ये तुमने करा हुआ है, जीरो आएगा, ऑब्वियसली जीरो आएगा। Mu net is again going to be zero. Okay guys, कोई डाउट यहाँ तक? बेटे इसमें 120 डिग्री एंगल पे है, तीन हमारे पास बॉन्ड डायपोल्स है, एक ऐसे, डायरेक्शन भी इंपॉर्टेंट है गाइस, एक ऐसे और एक ऐसे। जब तीनों का तुम वेक्टर सम करोगे तो तुम्हारा वैल्यू जीरो आएगी। उन तीनों का मैग्नीट्यूड सेम है क्योंकि बोरॉन और फ्लोरीन के बीच में बॉन्ड है तीनों में। क्लियर है गाइस? अगर एक फ्लोरीन हटा के क्लोरीन लगाए थे तो नेट डायपोल मोमेंट जीरो नहीं होता। हाँ है ना? गुड। कुछ, कुछ ऐसी चीज होती है जो, हाँ बेटा,
फिर जो दो फ्लोरीन में न्यूरेट जीरो जीरो आ रहा है, फिर वो एक फ्लोरीन पे क्या होगा?
दो से नहीं, तीनों का नेट सम जीरो आ रहा है।
पर वो तो वन ट्वेंटी।
नहीं देखो, ये एक्स, ये एक्स, ये एक्स, बेटा इन दोनों का ये वाला पार्ट ऊपर और नीचे का ये वाला पार्ट तो ऐसे ही कट जाएगा, और इसका जो नेट है, इन दोनों का जो नेट है इधर, वो इससे कट जाएगा। I mean that is how it gets cancelled out. बाकी तुम एंगल से ही जरूर कर सकते हो। ये एंगल, ये वाला एंगल कितना होगा, this particular angle, hold on, ये एंगल कितना होगा, it is going to be 60। तो तुम कर सकते हो, I guess you can do it. और नहीं कर सकते तो मैं विनय सर को बताता हूँ, विनय सर बताएँगे कि कैसे करते हैं। अच्छा एनीवे, वो मजाक था, जस्ट स्टार्ट करते हैं guys, please let us focus.
इलेक्ट्रॉन का टॉर्क निकालने को।
Okay, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जो कि तुम विजुलाइज नहीं कर, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जो तुम विजुलाइज नहीं कर पाते कि how it is coming out zero. ठीक है, जिसका एक एग्जांपल ले रहा हूँ जो कि तुम बाद में समझोगे once you are done with hybridization, उसके बाद समझोगे नहीं, उसके बाद तुम ये रिलेट कर जाओगे स्ट्रक्चर बन कैसे रहा है। ये एच फोर। अब पहले बताओ ये मॉलिक्यूल हम क्या बोलेंगे। पहली चीज सी और एच के बीच में जो हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस है वो बहुत कम है। Symmetric arrangement is one thing, लेकिन हम कहेंगे मॉलिक्यूल इज नॉन पोलर, हम इसकी जो बॉन्ड है उसी को पोलर नहीं बोलेंगे। क्लियर है गाइस? लेकिन सपोजिंग मैं हाइड्रोजन हटा के क्लोरीन लगा दूं तो, तो सारे के सारे बॉन्ड्स पोलर होंगे, हाँ है ना। सी सी एल फोर ले लिया, C H four is zero, C H four का नेट डायपोल मोमेंट जीरो क्यों आ रहा है? क्योंकि उसके अंदर जो बॉन्ड डायपोल ही नहीं है। गेटिंग द आइडिया? हम ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि उनके बीच में जो डिफरेंस है वो बहुत कम है, there are no bond dipole. यहाँ पे हमें चार दिख रहे हैं, यहाँ पे we can easily see four bond dipole. हाँ, आइडिया क्या है बच्चों, थोड़ा विजुलाइज करके देखो, थोड़ा मैं बताता हूँ इसके बारे में। सी सी एल सी एल, बेटा ये तीनों के तीनों है एक प्लेन में। प्लेन में मतलब consider this to be the plane of the screen that you are seeing. ये तीनों के तीनों उसमें है। अब एक क्लोरीन आ रहा है बाहर टुवर्ड्स you और एक क्लोरीन जा रहा है behind the screen away from you. जो बाहर आ रहा है वो इस टाइप का है, जो पीछे जा रहा है तुमसे दूर जा रहा है वो ये वाला है। And this is a symmetric arrangement, this is a symmetric arrangement. चार के हाथ, this is the best symmetric arrangement that you can have. This is a structure of C C L four. और क्योंकि इसमें सिमेट्री है, नेट डायपोल मोमेंट इसका भी क्या आएगा, जीरो। मतलब इसको अभी हम बाद में करेंगे, लेकिन मैंने बता दिया कि इनमें भी जीरो आता है। सिमेट्रिक अरेंजमेंट में you get net dipole moment zero, या मॉलिक्यूल नॉन पोलर। क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई बच्चों? कोई डाउट यहाँ तक? ओके, अब आते हैं application of dipole moment. Application of dipole moment, पहला to decide polarity of molecule, कि मॉलिक्यूल पोलर होगा या नहीं होगा। मतलब म्यू नेट की बात कर रहे हैं हम बच्चों, ठीक है गाइस। म्यू नेट अगर हमारा जीरो आ रहा है तो नॉन पोलर, नहीं तो पोलर। दूसरा, to determine percentage ionic character. अब बच्चों थोड़ा कुछ काम करोगे मेरा, मुझे याद दिला देना कि जब मैं करवा रहा हूं इसके क्वेश्चन, बेंजीन के साथ भी डायपोल मोमेंट का हमें करना है। रिमाइंड मी ना, बेंजीन के साथ, हाँ हाँ वो इंपॉर्टेंट है। क्लियर है गाइस? गुड। मतलब I just might forget.
To determine percentage ionic character in a covalent bond. Covalent bond में आयनिक कैरेक्टर कितना है, उसके लिए क्या तरीका है बच्चों, उसे समझो। हम कहेंगे परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर का मतलब क्या है, उसका एक फॉर्मूला है। परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर का फॉर्मूला है, it is actual dipole moment, okay, actual mu कह देते हैं, सिंपल रहेगा, by mu if bond is completely ionic into 100। कुछ समझ में आया नहीं आया बच्चों, ये बताओ मुझे, बोलो। एक्चुअल म्यू जो कि हमें दे रखा है क्वेश्चन के अंदर दे रखा होगा, mu if the bond is completely ionic into 100। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, एच सी एल है, इसका हमें डायपोल मोमेंट दे रखा है से एक्स, ओके, ये एक्स हमें क्वेश्चन में दे रखा होगा, क्या नहीं दे रखा होगा, mu if the bond is completely ionic. H C L की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है ना बच्चों। सपोजिंग हमें डी डिस्टेंस दे रखा है between H and C L, how will you find out the mu when the bond is completely ionic? बताओ बच्चों, हमें डिस्टेंस दे रखा है, ट्राई टू अंडरस्टैंड क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, हमें डिस्टेंस दे रखा है, तो हमें how will you find out mu if the bond is completely ionic? हम कहेंगे भाई उसके लिए जो चार्ज है ना वो चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन मान लो। नहीं समझ आया ना, कोई बात नहीं, काम करते हैं अभी थ्योरी को ही करते हैं, उसके बाद मैं क्वेश्चन करवाऊँगा, then it will become clear. ये समझ आया नहीं आया जो मैंने अभी फॉर्मूला बताया, actual dipole moment by dipole moment if the bond is completely ionic into 100।
If bond is completely ionic,
H C L को हम ये मान के चल रहे हैं प्योरली आयनिक है, मतलब एच पे प्लस वन चार्ज है, सी एल पे माइनस वन चार्ज है। प्लस वन माइनस वन का मतलब है एक से इलेक्ट्रॉन गया, दूसरे ने एक्सेप्ट किया। उस वक्त जो डायपोल मोमेंट होगा, मतलब वहाँ पे क्या चीज चेंज करेगी, डिस्टेंस तो चेंज करेगा नहीं, जो चार्ज है वो चेंज कर गया है, डेल के बजाय अब क्या हो चुका है, plus one and minus one. तो उसको अभी क्वेश्चन करेंगे, इट विल बिकम क्लियर। ठीक है बच्चों, यहाँ तक कोई डाउट किसी भी बच्चे को? ओके फाइन गुड। नेक्स्ट पे आते हैं थर्ड, यहाँ तक हो गया। Okay, to determine geometry of molecule, भाई हमें सपोजिंग H2O है, H2O का एक स्ट्रक्चर ये है, एक स्ट्रक्चर ये है, हमने दो स्ट्रक्चर बनाए। अब हमें क्वेश्चन में कह दिया it has got some net dipole moment, तो कौन सा स्ट्रक्चर करेक्ट है? पहले वाला। तो हम स्ट्रक्चर पता लगा सकते हैं, we can identify the geometry. Geometry का मतलब है shape of molecule we can identify if we are given the value of dipole moment. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? इसकी ज्योमेट्री क्या है, इसे बोलते हैं वी शेप या बेंट शेप या एंगुलर शेप। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? कोई डाउट यहाँ तक? मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं आना चाहिए, बहुत आसान चीज कर रहे हैं। ओके फाइन गाइस, मेरे ख्याल से यहाँ तक किसी बच्चों को कोई डाउट नहीं। मैं ही बेंजीन वाला करवा देता हूँ अभी, नहीं तो मैं भूलूँगा। ये जो बीच में बना रखा है ये शायद तुम्हें आता है, नहीं आता है तो कोई बात नहीं, फॉरगेट that part. काम की चीज क्या है, ये तीन स्ट्रक्चर बनाए जिसमें जो दोनों ग्रुप्स लगे हुए हैं, ग्रुप का मतलब क्लोरीन की बात कर रहा हूँ, and I am talking about groups, I am talking about chlorine in this molecule. यहाँ पे जो हमें क्लोरीन दे रखे हैं, they are adjacent to each other, मतलब ये एक कार्बन है, उसके एडजेसेंट कार्बन पे क्लोरीन लगा हुआ है। ऐसे को बोलते हैं ऑर्थो पोजीशन, ऑर्थो पे अटैच्ड है, the groups are at ortho with respect to each other. जब एक छोड़ के नेक्स्ट पे है उसे बोलते हैं मेटा, और जो मैंने अभी बनाया है वो है पैरा। क्लियर हुआ है नहीं हुआ ये चीज? मेटा सेंटर में बेन, ये सर्कल ये डबल बॉन्ड दिखा रहा है, ऐसे लगता नहीं, आइडिया इज या तो डबल बॉन्ड ऐसे होगा या डबल बॉन्ड ऐसे होगा। हमने कहा एक काम करो ऐसे बना दो, that is convenient. ठीक है बच्चों, anyway you got the idea. मुझे बताओ इसमें देखो इतना तुम समझ जाओगे कार्बन कार्बन के बीच में तो कुछ नहीं होने वाला, डायपोल मोमेंट, डायपोल मोमेंट किसकी वजह से हो रहा होगा? क्लोरीन। सबसे ज्यादा डायपोल मोमेंट और सबसे कम किसमें होगा? जीरो किसमें होगा डायपोल मोमेंट? लास्ट वाले में। इसमें म्यू is zero.
कट जाएगा ना, एक डायपोल इधर जा रहा है, एक डायपोल इधर जा रहा, दोनों का एक कट। सबसे ज्यादा किसमें होगा? अच्छा डायरेक्शन दिख रही है नहीं दिख रही है? Positive to negative, carbon to chlorine बना रहा हूं मैं डायरेक्शन, तो नेट कहाँ पे जाके मरेगा? यहाँ पे, यहाँ पे एक इधर एक इधर, तो नेट जाएगा इधर, लेकिन you can understand ज्यादा नहीं होगा क्योंकि एंगल बढ़ गया है दोनों के बीच में।
ये भी सिमेट्रिक वाला केस है, वन ट्वेंटी होगा।
कौन सा एंगल? ये वाला angle, yes you are right. ठीक है बच्चों, तो हमारा म्यू ऑर्थो में सबसे ज्यादा है, then meta and then para. Para में तो जीरो है एज you can see, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत ही नहीं है। हाँ या ना? एक और एग्जांपल लेते हैं, मजा आएगा, इतना काफी है। एक और केस लेते हैं, इसमें बड़ा मजा आएगा तुम लोगों को। I mean आना तो चाहिए।
हमारे पास नहीं आएगा, हमें देखना पड़ेगा।
गाइस, शांत गाइस, एक चीज तो तुम्हें समझ आती होगी, पॉजिटिव नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है। हाँ गुड गाइस, अब देखो ये हमने लिया, हमें पूछा गया है जो एक्चुअल है और थियोरेटिकल है, म्यू ए लिखता हूं और म्यू टी लिखता हूं, म्यू एक्चुअल म्यू थियोरेटिकल। यहां पे क्या होगा? कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट तो होगा, हाँ है ना? ग्रुप अटैच है, कुछ तो डायपोल मोमेंट आने वाला है ना बच्चों, हाँ है ना? गुड, कुछ डायपोल मोमेंट आएगा, बट जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना ही आएगा, there is no change. ठीक है ना गाइस, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उतना ही, जो थियोरेटिकल है, थियोरेटिकल जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उतना ही एक्चुअल निकल के आया। फर्क कहाँ पे पड़ेगा उसको देखते आओ गाइस। यहाँ पे do you realise chlorine काफी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो क्लोरीन की तरफ ज्यादा पुल हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन, है ना? और अगर दोनों तरफ नेगेटिव है तो ये बंदे आपस में रिपेल करेंगे, हाँ है ना? इसमें रिपल्शन नहीं है कोई खास, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर है गाइस? यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन उसमें है, chlorine will repel each other, angle बढ़ेगा। एक तरीके से सोचो, ऑर्थो से अगर हम मेटा की तरफ जा रहे हैं तो डायपोल मोमेंट क्या होता है? कम होता है ना, वही हो जाएगा। एक्चुअल और थियोरेटिकल में कौन सा ज्यादा होगा बच्चों?
थ्योरेटिकल ज्यादा होगा। एक्चुअल में तो तुम्हारा बॉन्ड एंगल बढ़ गया ना गाइस, समझ में आया नहीं आया बच्चों? एक्चुअल के अंदर तो बॉन्ड एंगल बढ़ गया, इट इज एक्चुअल को सोचो मेटा और थ्योरेटिकल को सोचो ऑर्थो, एक तरीके से एंगल बढ़ गया है रिपल्शन के कारण एंगल बढ़ने की वजह से जो एक्चुअल आ रहा है that is less than theoretical. अब मुझे बताओ फ्लोरीन पे क्या चार्ज होगा? माइनस डेल। ओ एच को मैं ऐसे बना दूँ, कन्वीनियंट रहेगा, ओ एच। क्लियर है बच्चों? ओ पे चार्ज क्या होगा? माइनस डेल। हाइड्रोजन पे चार्ज क्या होगा? Plus del. हाँ है ना बच्चों? बेटा ये आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे होंगे, एक पे नेगेटिव है एक पे पॉजिटिव है, दे अट्रैक्ट। अब अट्रैक्ट करेंगे तो do you realise ये तो पास आना चाहेंगे, बॉन्ड एंगल क्या हो जाएगा बच्चों? जो सॉरी मतलब इनके बीच का जो एंगल है, this angle कम होना चाहेगा, और कम होना चाहेगा तो तुम्हारा वेक्टर सम क्या हो जाएगा?
कम होना चाहिए।
नेट बढ़ जाएगा। इट इज लाइक के पहले ऐसे थे, फिर हमने ऐसा बनाया, तो किसमें वेक्टर सम ज्यादा होगा?
साइड वाला।
मतलब यहाँ पे एंगल ज्यादा है, यहाँ पे एंगल कम है, जिसमें एंगल कम होगा वहाँ पे vector sum is going to be more. समझ आया नहीं आएगा? तो इसमें actual is actually going to be more than theoretical, mu actual is going to be greater than theoretical बच्चों। हाँ है ना, मजा आया नहीं आया? यहाँ पे जो अट्रैक्शन है that is known as hydrogen bonding, बाद में पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ रहे। यहाँ पे repulsion was the reason. Oxygen से बॉन्डेड है और फ्लोरीन के साथ एक वीक बॉन्ड बना रहे हैं जिसे हम बोलते हैं hydrogen bond. It is mainly connected to oxygen. Fluorine के साथ उसका वीक बॉन्ड है जिसे हम बोलते हैं hydrogen bond. Will discuss that, ठीक है ना बच्चों? एंगल की टर्म्स में समझ आया नहीं आया? इस केस में तुम्हारा एंगल बढ़ गया, इस केस में एंगल डिक्रीज कर गया। नेक्स्ट पे आते हैं बच्चों, मैंने कितने कर दिए मेरे ख्याल से रोमन में जा रहा था मैं, उसमें जा रहा था four five, it is going to be five. Bond moment, bond moment का है, बॉन्ड मोमेंट का मतलब क्या हो गया? बॉन्ड डायपोल की बात करें, ओ एच एच है। सपोजिंग हमें पता है, सपोजिंग हमें पता है net dipole moment, net dipole moment ही पता होता है बेसिकली, तो सोचा जाए तो we know the net dipole moment और उससे हम बॉन्ड डायपोल की वैल्यू निकाल लेते हैं। नेट डायपोल मोमेंट हमें पता है, कोई वैल्यू दे रखी है इससे टेन, टेन सपोजिंग कोई वैल्यू दे रखी है, नेट डायपोल मोमेंट टेन दे रखा है और हमें बॉन्ड डायपोल की वैल्यू निकालनी है जो कि एक्स है, हाँ है ना। तो हम क्या कहेंगे, सपोजिंग हमें बॉन्ड नेट डायपोल मोमेंट दे रखा है, म्यू नेट लिख देता हूँ इसे। Can we से mu net is going to be nothing but ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, ये एंगल थीटा है, तो नेट डायपोल मोमेंट इस तरफ होगी, हाँ है ना बच्चों। क्लियर हुआ है या नहीं हुआ? तो do as mu net is going to be nothing but two x cos theta by two. कुछ समझ आया नहीं आया ये चीज जो मैंने अभी लिखा है? भाई एक इधर है एक इधर है, इन दोनों के बीच का एंगल थीटा है, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, थीटा बाय टू। इनका जो साइन है वो तो कट जाएगा और कॉस ऐड हो जाएगा, तो ये have two x cos theta by two. ये फिजिक्स है गाइस। हाँ ओके, कोई बात नहीं, क्वेश्चंस पे आते हैं ना, शांति गाइस, सुनते आना। हमें क्वेश्चन दे रखा है डायटोमिक मॉलिक्यूल। डायटोमिक का मतलब बस दो ही एटम्स है, उसका म्यू दे रखा है हमें एज 1.2 डेबाई। हमें दे रखा है बॉन्ड डिस्टेंस, बॉन्ड डिस्टेंस मतलब D is 1 angstrom. What fraction of E exist on each atom? कुछ समझ में आया क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है? पहले ये बताओ, मतलब अगर चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन ही है तो उसका कितना fraction exist on each atom. ऐसे मान के चलो ए है बी है, इस पे प्लस डेल है, इस पे माइनस डेल है, वो डेल की वैल्यू पूछ रहे हैं, वो डेल की वैल्यू पूछ रहे हैं। तुम कहोगे सर डेल की वैल्यू तो नहीं लग रहा क्वेश्चन में कि वो पूछी गई है। एक्चुअली क्या पूछा गया है कि सपोजिंग हमें चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना होता है गाइस ईएसयू में, इतना होता है। सपोजिंग जो एक्चुअल चार्ज है इतना चार्ज होगा नहीं, जो हमारा मॉलिक्यूल में है उसमें इतना चार्ज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा?
इसलिए नहीं होगा इतना चार्ज क्योंकि अगर इतना चार्ज होता ए और बी पे तो इसका मतलब तो आयनिक बॉन्ड है। अगर हम कह रहे हैं this is a charge on A and the charge on B, हम कहेंगे that means पूरा ए बी सिंगल बॉन्ड मान के चल रहा हूं। पहली चीज I am not assuming a double bond, single bond है, मतलब आइडियाज में इस टाइप का स्ट्रक्चर नहीं मान के चल रहा, मैं मान के चल रहा हूं इन्होंने एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया। अगर इतना चार्ज आ जाता है डेल की वैल्यू, इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन ए से तो गए, एक इलेक्ट्रॉन पूरा का पूरा ए से गया और किस पे आ गया, बी पे। इतना अगर चार्ज है ए और बी पे, अगर डेल की वैल्यू ये है, this is a charge on electron, हाँ है ना, it can be written as simply charge on one electron. इसका मतलब है कि जो कंपाउंड है उसमें ए पे पॉजिटिव है और बी पे चार्ज क्या है, नेगेटिव, मतलब इलेक्ट्रॉन पूरा का पूरा शिफ्ट कर चुका है ए से बी की तरफ। This is a case of 100% ionic. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों कि ए पर से इलेक्ट्रॉन गया और बी ने एक्सेप्ट कर लिया। ये चीज समझ में आई नहीं आई? क्लियर है गाइस? अगर हमारा चार्ज, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन के बराबर आता है, इसका मतलब पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो चुका है from one atom to another. Clear है? कोई डाउट यहां तक? गुड। लेकिन सपोजिंग चार्ज आया, एग्जांपल ले रहा हूं मैं, सपोजिंग चार्ज आया 1.6 इंटू टेन रेज पावर माइनस टेन, ये चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन्स का कितना है? चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन के टर्म्स में कितना है उसका? 1/3 है या नहीं, या बताओ। This is the charge, this is the del value that is given to you. हमें पता है एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज इतना होता है, हमारे पास जो चार्ज आ रहा है ए और बी पे वो इतना आ रहा है, से ए पे इतना पॉजिटिव और बी पे इतना नेगेटिव। मतलब हमारा बेसिकली हम क्या कहेंगे, 1/3 the charge on electron is present on A as positive and B as negative. Electron पे जो चार्ज है उसका 1/3 चार्ज ए पे प्रेजेंट है एज पॉजिटिव और बी पे प्रेजेंट है एज नेगेटिव। तो हमें ये 1/3 पूछा गया है क्वेश्चन के अंदर, ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई? क्वेश्चन में हमें क्या पूछा गया है, what fraction of charge on electron exist on each atom. Clear है गाइस? तो हमें क्या निकालना है, ये निकालना है। एक्सप्रेशन लिखे अब करके देखो, try this on your own guys, try doing it on your own. थोड़ी दिक्कत आ सकती है but I think you will be able to do it. बोलो गाइस, हमें डायपोल मोमेंट दे रखी है कितनी, 1.2 डेबाई। Now that is equal to, सुनते आना बच्चों, मैं चलो मैं ही करवाऊं या तुम करोगे? You let the charge be Q. Q किसमें ले रहा हूं बेटा मैं, ईएसयू में। डिस्टेंस इन सेंटीमीटर कितना होगा बच्चों?
मीटर में नहीं पूछ रहा, सेंटीमीटर में पूछ रहा हूँ। हम्म? अगर वन एंगस्ट्रॉम है डिस्टेंस, ये सेंटीमीटर में कितना आने वाला है? मीटर में तो हमें पता है it is ten is power minus ten metre,
Power minus twelve
ten is power minus eight centimetre. अब इसने ये वैल्यू किसमें दी गाइस? अब इसने ये वैल्यू हमें किसमें दी है बताओ मुझे?
ये ज़ीरो सेंटीमीटर।
ईएसयू सेंटीमीटर में। हमें आंसर किसमें दे रखा है डायपोल मोमेंट? डेबी में, है ना बच्चों? तो एक काम करें, अगर ये ईएसयू सेंटीमीटर है और रिलेशन हमें क्या पता है बच्चों डेबी में, ये जो हमारा है ये ईएसयू सेंटीमीटर है, we know one debye is ten is power minus eighteen ESU centimetre. हाँ है ना बच्चों? क्लियर हुआ या नहीं हुआ गाइस? बच्चे बोल ही नहीं रहे, बोल रहे हो? तो गाइस इसको अगर हमें ईएसयू सेंटीमीटर को डेबी में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे हम? पता फटाफट बताओ। ऊपर वाला हमारा ईएसयू सेंटीमीटर में है, डेबी में करने के लिए क्या करोगे? अरे मैंने मिटा, ये मिटा क्यों नहीं? करो गाइस, ये ईएसयू सेंटीमीटर है, ten minus eighteen ESU centimetre is one debye. हाँ या ना? बोलो गाइस। तो do you realise मेरे को I have to divide this by ten is power minus eighteen, clear है? तो मैं इसको ऐसे लिख दूँ into one by ten is power minus eighteen. ये आंसर डेबी में आना चाहिए और ये भी हमें डेबी में दे रखा है। तो चार्ज कितना निकल के आएगा बच्चों बताओ मुझे? One point two into ten is power minus ten E S U. Clear है गाइस? इतना आया या नहीं आया बोलो? और अगर इतना आया तो हाँ, तो वन this हमें चाहिए फ्रैक्शन, इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है उसका कितना फ्रैक्शन है, हम कहेंगे one point two into ten is power minus ten by four point eight into ten is power minus ten. हाँ या ना? इतना fraction of charge of electron is present on A and B. A पे प्लस होगा, बी पे माइनस होगा। समझ में आया नहीं आया बच्चों? कुछ क्लैरिटी आई या नहीं आई इस क्वेश्चन के अंदर? आनी चाहिए। आ गया गाइस? एक और क्वेश्चन लेके चलते हैं। हमें दे रखा है dipole moment of L I H L I H is 2 into 10 raised to power minus 29 coulomb meter. Okay guys, और हमें distance between L I and H दे रखा है as 1.6 angstrom. Find percentage ionic character of L I H. Guys हमें एक्चुअल डायपोल मोमेंट दे रखी नहीं दे रखी है? हमें डायपोल मोमेंट चाहिए when the bond is completely ionic. यार कंप्लीटली आयनिक होगा तो चार्ज क्या होगा एल आई पे? प्लस वन, मतलब one times the charge on electron basically. हाँ है ना? तो तुम एक्चुअल जो हमारा डायपोल मोमेंट आनी चाहिए if the bond is completely ionic, वो निकाल सकते हो नहीं निकाल सकते हो? एक बार एक्सप्रेशन बताओ मुझे, एक्सप्रेशन क्या बनेगा? Solve and let me know. अब बच्चों यूनिट्स मैंने डिफरेंट लिए हैं तो please, when the bond is completely ionic, charge at Q या डेल, वो डेल ना हो गया, वो क्या हो चुका? Plus one and minus one. Clear है guys? Plus one and minus one times the charge on electron. If the bond is completely ionic, that is the charge you have. क्या सही किया मैंने गाइस? समझ आया नहीं आया ये चीज? किसी बच्चों को डाउट यहां तक? Guys, this is the actual dipole moment. If the bond is completely ionic, this is the charge on LiNH. ठीक है बच्चों, and this is the distance. Meter में लिया है, चार्ज कूलम में, डिस्टेंस मीटर में बच्चों। हाँ, हमें ऊपर भी कूलम मीटर में दे रखा था तो यहाँ पे भी हमने कूलम मीटर में निकाल लिया। किसी बच्चे को कोई भी डाउट यहां तक तो बोलो, कोई डाउट है? नहीं है? आगे चलते हैं। We are done with ionic character in covalent bond. अब आते हैं covalent character in ionic bond.
Covalent character in ionic bond बच्चों। गाइस ये, ये कैसे आता है? हम कहेंगे हमने एक लिया कटायन और अनायन, ठीक है ना बच्चों। एग्जाम्पल लेते हैं एल आई सी एल का। ये एल आई है, छोटा कटायन है, ये सी एल है, बड़ा अनायन है, ठीक है बच्चों। कटायन का मतलब हो गया इसने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया और अनायन ने इलेक्ट्रॉन मतलब, अ, नॉन मेटल ने इलेक्ट्रॉन गेन किया, फॉर्मिंग अनायन। अब कटायन ने कहा यार मेरा पॉजिटिव चार्ज तो ज्यादा है, छोटा साइज है मेरा, I have tendency to pull. हाँ है ना बच्चों, क्लियर है गाइस? जो हमारा कटायन था, because of its small size it says I have tendency to pull electron. उसने क्या किया, ये जो अनायन था उस पे जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड था उसको अपनी तरफ खींच लिया, making it something like this. उसने इलेक्ट्रॉन क्लाउड ऑफ अनायन को क्या कर दिया, अपनी तरफ पुल कर लिया, because of its small size. तो बेसिकली जो इलेक्ट्रॉन्स अनायन के पास ही होने चाहिए थे वो खिंच के बीच में आ गए, बिटवीन कटायन एंड अनायन। कटायन ने इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ पुल करे, पुल करने की वजह से the electrons which should have been with anion only they have been pulled towards the middle, बीच में आ गए। मतलब एक तरीके तुम ये कह सकते हो, ये this is the reason for covalent nature, कि जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो बीच में पुल होके आ गए, that results in covalent character in ionic bond. समझ में आया नहीं आया बच्चों? ये बताओ मुझे, ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई? ठीक है, तो tendency of cation to polarise, इसे क्या बोलते हैं? पोलराइजेशन। इसे हम क्या बोलते हैं? Polarisation. Polarise a polarize anion basically is called, tendency of cation to polarize the anion is called polarizing power of cation, is called polarizing power of cation. And tendency of anion to be polarized is called polarizability of an ion. ठीक है बच्चों, क्लियर है यहाँ तक? एंड ये हमारा क्या है, this anion is called polarized anion. Phenomenon को हम क्या बोलते हैं बच्चों? पोलराइजेशन। क्लियर है गाइस, कोई डाउट यहाँ तक? फिनोमिनन इज पोलराइजेशन। ठीक है बच्चों, कोई डाउट यहाँ तक? आयनिक बॉन्ड के अंदर कोवेलेंट कैरेक्टर आ गया, ये लो नोट इट डाउन। अब बड़ी आसान चीज हम देखेंगे कि कोवेलेंट कैरेक्टर कब ज्यादा हो जाएगा। एक आयन के अंदर, एक आयनिक कंपाउंड में कोवेलेंट कैरेक्टर कब ज्यादा होगा? Covalent character in ionic compound किस किस पे डिपेंड कर रहा होता है? कर लिया नोट यहाँ तक बच्चों? पहला गाइस, कटायन पुल कब करेगा? जब उसका छोटा साइज है। छोटा साइज है तो it has more pulling tendency, हाँ है ना? तो small cation is good. Okay guys, कोई डाउट यहाँ तक? दूसरा यार, अनायन जितना बड़ा है, जितना फैला हुआ है, उसको पुल करना आसान हो जाएगा। अगर अनायन छोटा है तो पुल करने की टेंडेंसी, उसके इलेक्ट्रॉन क्लाउड के पुल होने की टेंडेंसी कम होगी। Bigger is the size, more easily the electrons can be pulled off, हाँ है ना? तो you need a large anion, small cation, large anion. यार अगर कटायन पे चार्ज ज्यादा है तो do you realise ज्यादा पुल करेगा वो। एक काम करो, एग्जांपल लेते हैं, एल आई प्लस और बी टू प्लस, किसकी पुल करने की टेंडेंसी ज्यादा होगी? Do you realise B two plus की ज्यादा होनी चाहिए, प्लस टू, प्लस वन और plus two, B two plus, उसमें दो, मतलब देखो क्या है, उन दोनों में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, एल आई प्लस और बी टू प्लस में सेम है। जिसका एटॉमिक नंबर ज्यादा उसकी पुल करने की टेंडेंसी ज्यादा बच्चों, हाँ है ना? तो हम कहेंगे large charge is favoured on cation. क्या ये अनायन पे भी चलेगा?
लार्ज चार्ज, जितना ज्यादा चार्ज ज्यादा वो अनायन पे भी तो चलना चाहिए। एन थ्री माइनस और ओ टू माइनस या ओ टू माइनस और एफ माइनस में किसकी पुल होने की टेंडेंसी ज्यादा होगी? ओ की, ओ टू माइनस की ज्यादा होगी। इलेक्ट्रॉन्स दोनों में सेम है, जिनमें प्रोटॉन्स कम है वो ज्यादा पुल हो जाएगा, उसके इलेक्ट्रॉन क्लाउड ज्यादा पुल हो जाएगा। हाँ ना बच्चों? So what we need is high charge on cation and anion. कुछ समझ में आया नहीं आया बच्चों? क्लियर हुई ये चीजें नहीं हुई बच्चों? हो गई तो that's nice. तो ये हमारा हो गया। इसके भी एग्जाम्पल लेंगे तो चिंता मत करना। फोर्थ पे आते हैं, non inert gas electron configuration favours covalent character in cation. ये समझ नहीं आया होगा, ऑब्वियस सी बात है। इसका एग्जाम्पल लेंगे समझ आ जाएगा थोड़ी देर में। एक काम करो, अभी ले लेते हैं वैसे, CuCl and NaCl। ठीक है गाइस, NaCl में Na पे चार्ज क्या है? Plus one. CuCl में Cu पे चार्ज क्या है? Plus one. CuCl plus one. ठीक है ना बच्चों? Na की कॉन्फ़िगरेशन क्या थी गाइस, बताओ मुझे, है ना? इलेक्ट्रॉन हमने हटा दिया। CuCl में क्या थी बच्चों? C S one, C S two, नहीं हमारा क्या था, थ्री एस वन था and we had three D, sorry क्या कर रहा हूं मैं, हे भगवान, जस्ट सेक गाइस, मैंने जल्दी में गलत लिख दिया। रुको बच्चों, गाइस प्लीज शांति। Do you realise यहाँ पे आएगा four S one three D ten आएगा बच्चों, बताओ guys, do you realize it is going to be four S one three D ten and this was what guys, three S one, हाँ है ना? इसमें जब हमने इलेक्ट्रॉन हटाया कैसी कॉन्फ़िगरेशन आई बच्चों?
इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन आ गई। जब तुम इसमें से इलेक्ट्रॉन हटाओगे तो कौन सी कॉन्फ़िगरेशन आएगी? पहले ये बताओ इलेक्ट्रॉन हटेगा कहाँ से? फोर एस से हटा। Do you realize you will have three S one, three S two, three P six, three D ten? मतलब यहाँ पे तुम्हारा इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन नहीं बनी। You are not getting eight electrons in the outermost shell, you are getting how much? S के दो, पी के छह और डी के दस। You have got eighteen electrons in the outermost shell. This is known as pseudo inert gas configuration. इसे हम क्या बोलते हैं? Pseudo inert gas configuration. Pseudo inert gas configuration. तो जो मैंने ऊपर लिखा है, हमने क्या कहा है? Non inert gas electronic configuration favours covalent nature. तो सी यू सी एल और एन ए सी एल में ज्यादा कोवेलेंट कौन होगा बताओ बच्चों? सी यू सी एल, क्योंकि उसमें तुम्हारा इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन नहीं बनी कटायन की। It has got eighteen electrons in the outermost shell का है। समझ आया नहीं आया बच्चों? अब एक चीज, something important that you should know, polarizing power of cation को एक्सप्रेस किया जाता है in terms of ionic potential. Ionic potential phi. It is basically cation पे चार्ज टू कटायन का रेडियस, कटायन का चार्ज टू कटायन का रेडियस। मुझे बताओ, चार्ज ज्यादा है तो कोवेलेंट नेचर क्या होता है बच्चों? चार्ज ऑन कटायन ज्यादा होगा, कोवेलेंट नेचर कम होगा, ज्यादा होगा? ज्यादा होगा। रेडियस छोटा होगा, साइज छोटा होगा, तो तुम्हारा कोवेलेंट नेचर क्या होगा? ज्यादा होगा। मतलब अगर आयनिक पोटेंशियल कटायन का ज्यादा है तो उसका कोवेलेंट नेचर, उसके जो मॉलिक्यूल्स है उनमें कोवेलेंट नेचर ज्यादा होगा। आयनिक पोटेंशियल ऑफ कटायन का जितना ज्यादा है उतने उसके मॉलिक्यूल्स में कोवेलेंट नेचर ज्यादा होगा। अभी हमने यही तो देखा है, आयनिक पोटेंशियल इज कटायन का चार्ज टू कटायन का रेडियस। मैं कह रहा हूं ये वैल्यू बड़ी होगी या ये वैल्यू छोटी होगी, ये दोनों के दोनों कोवलेंट नेचर को बढ़ा रहे नहीं बढ़ा रहे। तो बेसिकली अगर ये बड़ा है और ये छोटा है तो आयनिक पोटेंशियल क्या होगा बच्चों, ज्यादा है। तो do you realise ionic potential ज्यादा होगा तो कटायन, उस कटायन के लिए जिस कटायन का आयनिक पोटेंशियल ज्यादा है उसका जो कोवलेंट नेचर है, उसके मॉलिक्यूल्स में जो कोवलेंट नेचर होगा वो ज्यादा होगा। तो वही चीज मैं लिख रहा हूं, more is ionic potential, ionic potential बेटा phi of cation more is the covalent character. कुछ समझ में आया नहीं आया बच्चों? तो गाइस ये जो हमारा लिखा है हमने उसे बोलते हैं Fajans rule. Fajans rule, F A Z A N, Fajans rule. Fajans rule is helping us in finding out covalent nature in ionic compound. Fajans rule कहता है कटायन छोटा, अनायन बड़ा, चार्ज ज्यादा और नॉन इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन, इसका मतलब मॉलिक्यूल कोवलेंट। फजान रूल क्या बता रहा होता है? Covalent nature in ionic bond. Cation का साइज छोटा है, अनायन का साइज बड़ा है, चार्ज ज्यादा है, नॉन इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है, इसका मतलब मॉलिक्यूल कोवलेंट कैरेक्टर उसका ज्यादा है। This is Fajans rule for covalent character in ionic bond. बच्चों जितनी भी एक्सेप्शन तुम देखोगे ना covalent character in ionic bond, जितनी भी तुम एक्सेप्शन देखोगे एस ब्लॉक के अंदर, ठीक है ना बच्चों, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट वगैरह वगैरह, इनमें जो एक्सेप्शन आ रही होती है वो किसकी वजह से आती है? फजान रूल। आधे ज्यादा की एक्सप्लेनेशन क्या होती है? फजान रूल। कई बार बच्चे कहते हैं कि उनसे कुछ भी सवाल पूछो, सर फजान रूल। एक बच्चे ने, मेरे स्टूडेंट ने क्या बोला था, you are the CBSE student, मैं वीडियो पॉज करता हूँ फिर बताता हूँ। हाँ तो बच्चों यहाँ तक समझ आया नहीं आया? अच्छा एक चीज और गाइस, हमने देख लिया कोवलेंट कैरेक्टर किससे पता चलता है? फजान रूल से, ठीक है ना बच्चों। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ग्रेटर कोवलेंट कैरेक्टर है तो हमारा क्या क्या प्रॉपर्टीज उससे अफेक्ट होती है। If there is greater covalent character, what all gets affected? Guys, covalent compound ज्यादा स्ट्रांग होता है या ionic normally? Ionic bond should be more, हाँ है ना? तो अगर कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा होगा तो तुम्हारा आयनिक बॉन्ड को तोड़ना मुश्किल है, तो उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? ज्यादा। तो कोवेलेंट कैरेक्टर अगर ज्यादा आ रहा है एक आयनिक कंपाउंड के अंदर तो उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा ना। गुड, इट will, अभी बताता हूँ, लोअर द मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट। हम कह रहे हैं आयनिक कंपाउंड हमें दे रखा है, आयनिक कंपाउंड के अंदर जितना ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर आएगा उतना ही एक तरीके से हम कहेंगे bond is becoming between the, uh, cation and anion, the bond is becoming weaker. Plus minus है तो ज्यादा अट्रैक्शन है, प्लस जेल माइनस जेल है कम अट्रैक्शन है, हाँ है ना बच्चों? तो हम क्या कहेंगे, जितना ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर आएगा उतना bond kind of weak, weak मतलब मेल्ट करना आसान, बॉयल करना आसान, वही लिखा है। दूसरा lower conducting nature, lower conducting nature, भाई मेल्ट करने पे कंडक्ट करते हैं, राइट? यहाँ पे कोवेलेंट नेचर आएगा तो कंडक्ट करने की टेंडेंसी कम हो जाएगी। आ-, ध्यान दो बच्चों, जो आयनिक बॉन्ड है, आयनिक बॉन्ड में आयंस आसानी से बन जाएँगे व्हेन यू मेल्ट इट या when you put it in water. Covalent वालों की conducting nature is less. Ions, ions conduct, जब आयंस तुम्हारे प्रॉपर्ली बनी नहीं रही, कोवेलेंट नेचर है तो कंडक्टिंग नेचर डिक्रीज होगी। नेक्स्ट, लाइक डिसॉल्व लाइक पढ़ा है तुमने? ये स्टेटमेंट तो सुनी होगी, लाइक डिसॉल्व लाइक। ऐसे समझो वाटर में पोलर बॉन्ड है, what is a polar molecule, अभी हमने देखा था ऊपर। तो आइडिया क्या है, जहाँ पे सॉल्वेंट पोलर है वो पोलर सॉल्यूट को डिसॉल्व करता है, like dissolve like. Polar solute are soluble in polar solvent. अब हम आयनिक कंपाउंड को हाईली पोलर बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते हैं? बताओ भाई, आयनिक बॉन्ड को हम क्या बोल सकते हैं? हाईली पोलर। क्लियर है यहाँ तक? तो basically ionic compound are easily dissolve in water. अगर उनमें कोवेलेंट नेचर बढ़ेगा तो उनकी सॉल्युबिलिटी इन वाटर क्या होगी? कम हो जाएगी। गुड, तो वही चीज मैं लिखना चाह रहा हूँ, कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा होगा तो सॉल्युबिलिटी इन पोलर सॉल्वेंट क्या होगी? ग्रेटर कोवेलेंट कैरेक्टर होगा तो सॉल्युबिलिटी इन पोलर सॉल्वेंट क्या होगी? कम होगी।
ज़्यादा।
हाँ, सॉल्युबिलिटी इन पोलर सॉल्वेंट is less. तो ऑब्वियस सी बात है solubility in non polar solvent is high. हाँ है ना बच्चों?
नॉन पोलर होगा।
क्या नॉन पोलर हो गया?
तो आयनिक बॉन्ड नॉन पोलर होगा।
नहीं नहीं, हम कह रहे हैं आ, देखो जैसे एग्जांपल अभी मैं लेता हूँ, एक काम करते हैं, let us take example, better feel आएगी अब। एल आई सी एल, ये एल तो दिख ही नहीं रहा, L I C L, N A C L, K C L, R B C L, C S C L. मुझे बताओ इसमें सबसे ज्यादा कोवेलेंट नेचर किसमें होगा? अनायन तो सब में सेम है, भूल जाओ अनायन। कटायन को देखो, एल आई सी एल सबसे ज्यादा कोवेलेंट होगा, कटायन का साइज सबसे छोटा है। गाइस जब हम ग्रुप में देख रहे होते हैं, ग्रुप के एलिमेंट्स की बात कर रहे होते हैं, ग्रुप के एलिमेंट्स की बात कर रहे होते हैं, हम किसको देखेंगे गाइस? साइज को। सेम पीरियड के एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं, हम जाएँगे चार्ज पे। अभी हमने देखा है ग्रुप पे L I N A K R B C S, यहाँ पे हमारा we are looking at the size of cation. तो गाइस मुझे बताओ ये चीज समझ आ रही है नहीं आ रही है? सबसे ज्यादा covalent nature L I C L में, सबसे कम covalent nature C S C L में। गुड। सॉल्युबिलिटी इन वाटर सबसे कम किसकी होगी?
यस नहीं एन एन आई सी
वाटर के अंदर सॉल्युबिलिटी का मतलब है water is polar solvent, L I C L की सबसे कम सॉल्युबिलिटी होगी। हाँ है ना बच्चों? गुड। एक और एग्जांपल लेते हैं, N A F, N A C L, N A B R, N A I. बताओ बच्चों सबसे ज्यादा कोवलेंट कौन सा? बताओ बच्चों। कटायन सब में सेम है, भूल जाओ कटायन को, अनायन पे आओ, कौन सा होगा अनायन? कौन सा होगा? एन ए आई।
केसीएल के बाद
हाँ बेटा क्या कह रहे हो, आवाज कट गई बेटा।
आपने केसीएल के बाद क्या लिखा?
आरबीसीएल,
ओके।
हाँ बच्चों, डू यू रियलाइज ये ऐसे जाएगा हमारा कोवेलेंट नेचर, कोवेलेंट कैरेक्टर ऐसे आएगा, क्योंकि अनायन जो है वो हमारा सबसे बड़ा ये है, उससे छोटा ये, इससे ये, लाइक दिस। अनायन जितना बड़ा होता है उतना कोवेलेंट नेचर ज्यादा होता है। अब आते हैं N A C L, M G C L two, A L C L three, S I C L four, P C L five. बताओ बच्चों, आयनिक कैरेक्टर कैसे आएगा, कोवेलेंट कैरेक्टर कैसे जाएगा, सबसे ज्यादा कोवेलेंट कौन सा होने वाला है? They are elements of the same period.
Five.
PCl5, जितना ज्यादा चार्ज उतना ज्यादा कोवेलेंट नेचर। हाँ है ना, मतलब P को प्लस फाइव देखो, SI को प्लस फोर, AL को प्लस थ्री एंड Mg को प्लस टू, Na को प्लस वन। हाँ है ना,
तो रेडियस छोटा होता है।
रेडियस हम देखते हैं when we are looking in a group, charge को हम देख रहे होते हैं when we are looking in a period. ठीक है, अब आते हैं N A F, N A two O, N A three N. बताओ बच्चों, सबसे ज्यादा कोवेलेंट नेचर किसमें आने वाला है? हाँ, एन ए थ्री एन में सबसे ज्यादा कोवेलेंट नेचर आएगा। Charge, we are looking at the charge guys. Charge सबसे ज्यादा किस पे है? नाइट्रोजन पे है। हाँ या ना बच्चों, यहाँ तो कोई डाउट? किसी भी बच्चों को कोई डाउट? गुड, हो गया। अब आते हैं शेप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स पे। देखो गाइस, शेप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स हम किसमें पढ़ेंगे बच्चों? हाइब्रिडाइजेशन में। लेकिन उसके लिए we have got a VSEPR theory. VSEPR theory है, बहुत सिंपल थ्योरी है। वेस्पर की फुल फॉर्म है valence shell electron pair repulsion theory. That is your VSEPR theory, valence shell electron pair repulsion theory. एक स्टेटमेंट लिख देता हूं, उसके बाद मीनिंग उसका बहुत आसान है, चिंता मत करो। All valence shell electron pairs surrounding central atom arrange themselves in such a way to such a way as to be as far away from each other as possible. कुछ समझ में आया नहीं आया? नहीं आया होगा, ऑब्वियस सी बात है। हम क्या कहते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन के पेयर हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर का मतलब है we are talking about two kind of pair, lone pair and bond pair. ठीक है ना बच्चों? पहले बॉन्ड पेयर की बात करते हैं, सी एच फोर की बात करते हैं, या एक काम करते हैं, हाँ सी एच फोर ही लेते हैं। बी एफ सी लिया था ना हमने, बी एफ सी का तो स्ट्रक्चर देखा हुआ है, पहले बी एफ सी लो। हमने वो ट्रायंगल की शेप क्यों बनाई? क्योंकि ट्रायंगल की शेप में जो हमारे तीन बॉन्ड पेयर थे, तीन बॉन्ड पेयर दिख रहे नहीं दिख रहे बच्चों? These are the bond pairs. They want to be as far away from each other as possible to minimize repulsion. ये चीज समझ आई नहीं आई? ये फार अवे क्यों जा रहे हैं? Because they want to minimize the repulsion बच्चों। हाँ है ना? हाँ बेटा, हाँ बच्चों ये चीज समझ में आई नहीं आई? They want to be as far away from each other as possible. Clear है यहाँ तक? इसको लिख दो, टू टू मिनिमाइज रिपल्शन। तो देखा क्या गया, जब तीन बॉन्ड पेयर है तुम्हारे पास, तीन इलेक्ट्रॉन के पेयर है, उनमें मिनिमम रिपल्शन तक कब होती है? When they are occupying the three ends of a triangle. Clear है गाइस? ट्रायंगुलर शेप में मिनिमम रिपल्शन होती है जब तुम्हारे पास तीन इलेक्ट्रॉन पेयर प्रेजेंट है। दो इलेक्ट्रॉन पेयर प्रेजेंट है तो क्या शेप होनी चाहिए? ऑपोजिट, जो हमने बी सी एल टू में देखा था। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? चार में क्या होगा? वो घिनौना सा स्ट्रक्चर जो हमने देखा था सी सी एल फोर। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? So they are trying to minimize repulsion between the electron pairs. लेकिन अभी तक हमने जितने भी इलेक्ट्रॉन पेयर्स देखे they were bond pairs, lone pair तो कहीं आया ही नहीं। क्लियर है बच्चों? यहाँ तक कोई डाउट किसी भी बच्चे को? कोई डाउट नहीं? गुड। तो हमारा क्या है यहाँ पे, there is one more important thing, very important thing to note कि लोन पेयर लोन पेयर के बीच में रिपल्शन ज्यादा होता है then lone pair bond pair, and minimum repulsion is between bond pair bond pair. बच्चों ये चीज समझ में आई नहीं आई? ये रिपल्शन ऑर्डर है। हाँ बेटा, एग्जाम्पल लेंगे अभी समझ आ जाएगा। क्लियर है? एग्जाम्पल अभी लेने वाले। यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई भी doubt, leaving aside this last thing? हाँ बेटा,
जो बॉन्ड करते हैं, जो दो पेयर, जो दो इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं, उनके बीच में
हाँ, इलेक्ट्रॉन जो शेयरिंग में आ रहे हैं, मतलब एक बॉन्ड के अंदर जो दो इलेक्ट्रॉन है उनके हम बात नहीं कर रहे, वो तो एक तरीके बॉन्ड बनाने में हेल्प कर रहा है।
रिपल्शन हो।
नो, नॉट मच, मतलब we don't include that when we are talking about, we are talking about repulsion between bond pairs, not repulsion in electrons present in bond pair. दो डिफरेंट बॉन्ड पेयर्स के बीच में हम रिपल्शन देख रहे होते हैं। <coughs> क्लियर है गाइस? अब आते हैं इस पे, ये इंपॉर्टेंट है। दो एग्जांपल देखेंगे हम, एक देखेंगे NH3 का, NH3 बच्चों सुनते जाओ गाइस, NH3 N। अब गाइस नाइट्रोजन गैस क्या होता है? पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं नहीं होते हैं वैलेंस शेल में, तीन उसने बॉन्डिंग में डाल दिए, मतलब do you realise उसका दो इलेक्ट्रॉन अभी पड़े हैं उसके पास खुद के, मतलब एक लोन पेयर पड़ा है उसके पास, हाँ या ना? तो इसका स्ट्रक्चर कुछ CH4 जैसा ही होता है, एक्सेप्ट कि एक जगह क्या आ गया लोन पेयर, एक जगह क्या आ गया बच्चों लोन पेयर। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? स्ट्रक्चर तुम देख सकते हो CH4 वाला ही है, एक्सेप्ट कि एक हाइड्रोजन की जगह क्या है तुम्हारे पास लोन पेयर। ये चीज समझ में आई नहीं आई? पक्का क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को कि lone pair lone pair repulsion सबसे ज्यादा है? ये अभी मेरे को समझाना है मुझे। तुम्हें ये समझ आ गया कि NH3 is just like CH4, वहाँ पे CH4 में चार बॉन्ड पेयर थे, यहाँ पे तीन बॉन्ड पेयर है, एक लोन पेयर है NH3 में। क्लियर है? अब हम क्या कहेंगे, ये एंगल होता है 109 डिग्री 28 मिनट्स। ठीक है बच्चों, हम कहेंगे 28 मिनट्स के बजाय let us call it simply 109.5 degree. Approximate करा है बच्चों हमने ये, ये जब मैं 0.5 लिख रहा हूँ तो आई अप्रोक्सीमेटेड इट।
यहाँ पे क्या है, ये एंगल, सारे एंगल मतलब 109.5, दिस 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 दिस, सारे एंगल 109.5 है। Every bond pair is at an angle of 109.5 with each other. Clear है guys? Every bond pair is at an angle of 109.5 with another bond pair.
इस वाले केस में या फिर ऐसे जनरल केस?
ऐसे जनरल केस में, ठीक है। लेकिन एनएचसी में क्या होगा, you have got one lone pair, और मैंने अभी बताया lone pair bond pair repulsion is more than bond pair bond pair, मतलब ये बंदा ज्यादा रिपल्शन करेगा एज कंपेयर टू दीज। तो हम क्या कहेंगे, ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, ये वाला angle is going to be less than 109.5 degree. ये चीज समझ आ रही है नहीं आ रही? ये ज्यादा रिपल्शन कर रहा है इन तीनों के साथ, तो ये एंगल बढ़ गया, ये एंगल कम हो गया। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई ये बताओ मुझे, ठीक है। एच टू ओ देखते हैं। एच टू ओ में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ऑक्सीजन के पास? 6 वैलेंस शेल में। दो उसने बॉन्डिंग में लगाए, बचे किस कितने इसके पास? हाइड्रोजन का दो बॉन्डिंग में लगाए, चार बच गए, चार का मतलब दो लोन पेयर। इसका स्ट्रक्चर भी कुछ सी एच फोर जैसा ही होता है, क्योंकि दो लोन पेयर है और दो बॉन्ड पेयर है। कुछ समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? हम वही चीज कर रहे हैं जो अभी हमने सी एच फोर में देखी थी। सी एच फोर और एन एच थ्री में देखा है, वो उसी टाइप का स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर को देखो, रिलेट करो, you realise it is similar to that only. हाँ है ना। लेकिन हमारे पास सी एच फोर में चार बॉन्ड पेयर थे, एन एच थ्री में तीन बॉन्ड पेयर थे, यहाँ पे दो बॉन्ड पेयर है। यहाँ पे अभी हमने क्या पढ़ा, lone pair lone pair repulsion सबसे ज्यादा, lone pair bond pair repulsion उससे कम, bond pair bond pair repulsion सबसे कम। मतलब अगर सोचा जाए तो ये थीटा वन है, ये थीटा टू है और ये थीटा थ्री है। सबसे बड़ा एंगल कौन सा आने वाला है? थीटा वन। कुछ समझे या नहीं समझे गाइस? ये बताना चाह रहा हूं मैं तुम्हें। क्लैरिटी आई या नहीं आई गाइस? आ जानी चाहिए। अब ये जो स्ट्रक्चर्स कैसे आई है ये सब हम हाइब्रिडाइजेशन में पढ़ेंगे, ठीक है ना बच्चों? यहां तक किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो बताओ, बोलो गाइस। हाँ बेटा बोलो।
फिर के अंदर नहीं।
क्या? No, I am not going to answer that question, ठीक है बच्चों। यहां तक क्लैरिटी आ गई, गुड। अब आते हैं नेक्स्ट पे गाइस। क्या कर रहे हो बेटा? स्टार्ट करते हैं। Now let us discuss theories of covalent bonding. Orbital theory पे आते हैं बच्चों, orbital theory. Let us go on to orbital theory. Orbital theory पे आते हैं, ठीक है ना बच्चों। हमने कहा for sharing of electrons, for sharing of electrons only a single electron must be present, present in an orbital, and that orbital should be of outer shell. कुछ समझ आया? एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होना चाहिए ऑर्बिटल के अंदर, ठीक है ना बच्चों। Now such an orbital having a single electron, such orbital having single या सिंगल इलेक्ट्रॉन को हम क्या बोलते हैं? Odd electron, containing odd electron, an orbital, such an orbital having odd electron, having लिख देता हूं मैं, having odd electron will combine with another orbital, will combine, combine के लिए we have got another term, overlap, overlap with another orbital. जो दूसरा ऑर्बिटल है उसमें भी ऑड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, उसमें भी क्या होना चाहिए बच्चों? ऑड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, having odd electron, but important thing is of opposite spin. जो दूसरा ऑर्बिटल है उसमें इलेक्ट्रॉन होना चाहिए of opposite spin. This is the condition for sharing of electron, this must be present, ठीक है ना बच्चों, resulting in covalent bond, resulting in covalent bond. समझ में आया नहीं आया बच्चों, ये बताओ मुझे।
resulting in covalent bond. ठीक है guys, and after sharing, after basically overlapping rather, कि नॉर्मली टर्म कंबाइनिंग के बजाय we use the term overlapping. After overlapping the electron pair belongs to both the orbitals of two atoms. Guys, मेरे ख्याल से स्टेटमेंट को समझने में तो कोई दिक्कत नहीं आई होगी। वही दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स है डिफरेंट एटम्स के, दोनों में एक एक इलेक्ट्रॉन है उनमें, and that too of opposite spin. When the atomic orbitals combine या ओवरलैप, तुम्हारा the shared electrons become part of both the orbitals guys. समझ गए ना? एक काम करते हैं, डायग्राम बनाता हूँ फिर समझ आएगा। Types of overlapping, types of overlapping start करते हैं गाइस। नॉर्मली जो हम ओवरलैपिंग देखते हैं वो देखते हैं S S overlap, S P overlap and P P overlap. Orbitals का ओवरलैप देख रहे हैं ना बच्चों, तो these are the overlap that we visualise. ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले आता है एस एस ओवरलैप। ये एस ऑर्बिटल है, ये एस ऑर्बिटल है, कुछ ऐसे ही ओवरलैप होना चाहिए और तो कुछ नहीं हो सकता। इसकी shape is spherical, this is how the overlap takes place. इस ओवरलैप को बोलते हैं बच्चों end to end overlap. Clear हुई ये चीजें नहीं हुई guys? This is known as end to end overlap. बच्चों हो गया, समझ आया नहीं आया? ये है हमारा एंड टू एंड ओवरलैप। इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है गाइस, इसके अंदर जो ऐसे मान के चलो यहाँ पे इस ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन था लेफ्ट वाले में, राइट वाले ऑर्बिटल में एक electron, both the electron have got opposite spin. जब ये ओवरलैप या कंबाइन करते हैं, the electrons become, दो both the electrons become part of both the orbital of the two atom. समझ गए? गुड। ये है हमारा एंड टू एंड ओवरलैप। ठीक है ना बच्चों? अब आते हैं एसपी में। एसपी में बेटा इस टाइप का ओवरलैप होता है, ये एस है, ये पी है। This is a kind of overlap that you get. It is also end to end. अगर तुम सोचोगे सर ऐसा ओवरलैप करके देखते हैं, It doesn't take place. Overlap होने के लिए जरूरी क्या है बच्चों? अच्छा ओवरलैप होना। जितना ज्यादा ओवरलैप होगा, जितना एक्सटेंट ज्यादा होगा ओवरलैप का, उतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा। ये चीज समझ आ रही नहीं आ रही बच्चों?
पी जेड वाला फिर करेगा फिर बाहर की तरफ आ
हाँ बेटा, इस टाइप का ओवरलैप कैनॉट बी सीन। हाँ बेटा बताओ।
पी जेड वाला जो होता है पी ऑर्बिटल वो करेगा ओवरलैप बाहर की तरफ आ।
हाँ हाँ, तो जैसे वही मैं बताना चाह रहा हूँ कि एस का पी के साथ ओवरलैप, एक मिनट रुक जाओ, just wait for one more minute, फिर क्लियर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ये हमारा वेरी लेस ओवरलैप या no overlap, very less overlap region, so no bond. Clear है बच्चों? Extent of overlap determine strength of bond, लिख देता हूँ मैं कहीं, extent of overlap determines strength of bond. समझ आया नहीं आया बच्चों? क्लियर है गाइस? कोई डाउट यहाँ तक? गुड। एंड टू एंड अभी समझ में आएगा, क्योंकि जब मैं दूसरा बताऊँगा then you will understand what I mean by end to end. End to end का मतलब अभी मैं बताने वाला हूँ, जस्ट अ सेक, एक बार मैं ये और बना दूँ, ये हो गया। ठीक है बच्चों, ये तो हमारा बना ही नहीं जो मैंने थर्ड डायग्राम बनाया था। एसपी हो गया। अब आते हैं पीपी पे। हमने एसएस देख लिया, एसपी देख लिया, अब आते हैं पीपी पे बच्चों। होल्ड ऑन गाइस, ये हमारा है पीपी का overlap, end to end, end to end PP का। ये जो मैं लाइन बना रहा हूँ ये कौन सी लाइन है? This the line joining the nucleus of two atom. This is the line joining the nucleus of two atom. ये भी हमारा एंड टू एंड है, लेकिन पीपी में एक और टाइप ऑफ ओवरलैप भी पॉसिबल है। एस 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 पी में नहीं है पॉसिबल, पीपी में एक और टाइप भी पॉसिबल है। एक मिनट बस, पीपी में ये भी पॉसिबल है।
इस टाइप का ओवरलैप भी पॉसिबल है। इसे बोलते हैं लेटरल ओवरलैप। ठीक है बच्चों, लेटरल और साइडवेज ओवरलैप। पीपी में ये भी देख सकते हैं, even this can be observed in PP का। समझ आया नहीं आया बच्चों? क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई? कोई डाउट यहाँ तक? ये है लेटरल या sideways overlap. This is the internuclear axis जो मैंने बनाई थी, हर एक मैं बना रहा हूं मैं। कोई डाउट यहाँ तक? क्लियर हो गई ये चीज? नाइस। अब हम क्या कहेंगे, जो एंड टू एंड ओवरलैप से बॉन्ड बनता है वो बनता है strong, which is known as sigma bond. Sigma bond is a bond formed from end to end overlap. इसमें क्या होता है, overlap region is more, overlap region ज्यादा होता है, hence the bond is strong. हाँ बेटा, राइट। सिग्मा बॉन्ड है हमारा एंड टू एंड ओवरलैप से बनता है and it is very strong. अभी बता रहा हूं, अभी पूरा बताया कहाँ है। It is strong bond. हाँ बताओ क्या कह रहे हो? पीपी के दो एग्जांपल अभी समझाता हूं, गिव मी सम टाइम। यहां तक समझ गए? गुड। तो ये हमारा sigma bond is a strong bond guys. Okay, clear हो गई ये चीज? अब इस सिग्मा बॉन्ड कैसे पता चलता है कौन सा बॉन्ड हमारा सिग्मा है? सिग्मा में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि तुम्हारा जो ओवरलैप्ड रीजन है ना, जो रीजन ओवरलैप्ड है that lies on the internuclear axis. तुम ध्यान से देखो, हाँ वही बता रहा हूं मैं, सुनते आओ। ये हमने पहले वाले में देखो, इसमें ओवरलैप रीजन क्या था? ये था, was it not lying on the internuclear axis? अब दूसरे वाले को देखो, ये रहा हमारा एसपी, इसमें जो ओवरलैप्ड रीजन है, the common region basically, it is again lying on the internuclear axis. हाँ है ना, क्लियर है? अब आते हैं नेक्स्ट पे, इसमें भी overlap region is lying on the internuclear axis, but it is not the case with the last one. उसमें overlap region is lying above and below the internuclear axis. Clear है बच्चों? तो सिग्मा बॉन्ड वो है, sigma bond end to end overlap से बनता है and it is strong. How to identify sigma bond? इसमें overlap region lies on internuclear axis. Clear है बच्चों? कोई डाउट यहाँ तक? लेटरल वाला सिग्मा नहीं उसे बोलते हैं pi bond. It is formed by sideways overlap या लेटरल ओवरलैप। इसमें ओवरलैप रीजन क्या होता है बच्चों? कम। So it is a weak bond. और इसमें क्या होता है बच्चों? How to identify it? Overlapped region lies above and below the internuclear axis. हाँ, pi, pi lies above and below the internuclear axis. It is a weak bond, जैसा मैं बता चुका हूं तुम्हें। क्लियर है बच्चे यहाँ तो कोई डाउट? गुड। हाँ तो बच्चों सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड पता चला या नहीं पता चला? इसमें वीक बॉन्ड क्यों बन रहा है? क्योंकि तुम्हारा ओवरलैपिंग is less, ठीक है ना बच्चों? जिसमें ओवरलैप ज्यादा होगा उसमें बॉन्ड भी स्ट्रांग बनेगा। इसमें होती है लेस ओवरलैपिंग पाई बॉन्ड में, सिग्मा बॉन्ड में होती है ज्यादा ओवरलैप। क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई गाइस? पहले ये बताओ मुझे, हो गया क्लियर पक्का? अब काम की चीज गाइस, अगर एक बॉन्ड बना रहे हो, एक bond, if you are making only one bond it is definitely going to be sigma. अब अगर तुम मल्टीपल बॉन्ड बना रहे होते हो फिर तुम्हारे बनते हैं पाई बॉन्ड। अगर एक ही बॉन्ड बनना है it is always going to be a sigma bond. Clear है बच्चों?
एक पॉइंट का मतलब।
When there is multiple bonding, जैसे तुम्हारा एच एच है, एच टू बना रहे हैं, when there is, क्या कर रहे हो बेटा उसे ना प्लीज रख दो उसे। When there is multiple bonding pi bond is formed. समझ आया नहीं आया बच्चों? When there is multiple bonding then pi bond is formed. Single bond बना रहे हो तुम तो तुम्हारा पाई नहीं बनाएंगे हम, क्या बनाएंगे? सिग्मा बच्चों। क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई गाइस? पहले ये बताओ। और जो ओवरलैप रीजन है इसको हम क्या बोलते हैं? यहाँ पे मैं एक चीज बताना भूल गया था। Overlap region is known as electron density.
Another term for it. Electron density is lying on the internuclear axis in case of sigma bond and it is lying above and below the internuclear axis in case of pi bond. और मल्टीपल बॉन्डिंग जब होती है तब बनता है पाई बॉन्ड, अगर सिंगल बॉन्ड बना रहे हो तो सिर्फ सिग्मा बनता है। जैसे H2 है उसके अंदर हम क्या कहेंगे भाई, एक H one S one S overlap हो गया, it is S S overlap resulting in single bond formation. बच्चों समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? H2 में जो बॉन्ड है वो क्या है? Sigma bond. O2 में देखो बच्चों, बेटर फील आएगी तुम्हें। O2 या N2 लेते हैं, सबसे बड़ा ही लेते हैं। O2 में अगर तुम देखोगे तो तुम्हारे वैसे O2 में दो बॉन्ड बनते हैं, O double bond हो, राइट। उसमें से पहला सिग्मा होता है, दूसरा क्या होता है? पाई। अगर तुम N2 लेते हो उसमें तीन बॉन्ड बनते हैं, पहला सिग्मा और बाकी दो क्या बनने हैं बच्चों? पाई। गाइस N2 की बात करते हैं, N2 का डायग्राम देखते हैं, थोड़ी बेटर फील आएगी। N2 में do you realise और नॉट, इस टाइप का कुछ होना चाहिए। गाइस टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तीन। एन, एन की बात करें, टू पी में two S two, two P three, P में कितने होते हैं? तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, हाँ है ना। हम कहेंगे P X P Y P Z तीनों में एक एक। ज्यादातर हम जेड को इंटरन्यूक्लियर एक्सिस मान के चल रहे होते हैं, ठीक है ना गाइस, कि जेड के अलोंग सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, that is what we imagine. तो हम क्या कहेंगे भाई, ये देखो, ये हमने कौन सा बनाया बच्चों? पी जेड, ये हमारा है पी जेड। दूसरे वाले के पी जेड के साथ ओवरलैप कर गया, और किस टाइप का बॉन्ड बना है इनके बीच में बच्चों? सिग्मा बॉन्ड। क्लियर है गाइस? ये हमारा पी जेड पी जेड के साथ ओवरलैप कर गया। Z is I am assuming to be the internuclear axis. अब इसमें दो पाई बॉन्ड भी बनने चाहिए, राइट। हम कहेंगे एक काम करो, they are so close, these orbitals are so close कि आपस में ओवरलैप कर रहे होते हैं। पी एक्स पी किसके साथ ओवरलैप कर रहे हैं बच्चों? पी एक्स के साथ। ये इतने पास है that they are overlapping sideways, sideways या लेटरल ओवरलैप। समझ में आया नहीं आया बच्चों? ये इधर Guys overlap, they are so close कि they are overlapping like this, वो दिखाया नहीं जा सकता। या तो मैं उसे बहुत कंप्रेस कर दूँ तो हमारा सिग्मा ढंग से नहीं दिखेगा। What I am trying to tell you is these are so close कि इनका एक लेटरल ओवरलैप हो जाता है पी एक्स का पी एक्स के साथ। समझ आया नहीं आया बच्चों? गुड। तो इसे हम बोलते हैं, ये हमारा कैसा बॉन्ड बन गया बच्चों? Pi bond. अब आते हैं, ये हमारा let this be x, okay बच्चों, लेट दिस बी your x. अब आते हैं पी वाई पे बच्चों, ये रहा हमारा P X P Y P Z, तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे नहीं होंगे बच्चों?
जेड कौन
फिर अब ऊपर से गया।
सर
थोड़ा विजुअलाइज करो गाइस, तीन एक्सिस हैं, they are three axis like this. Online वालों को दिक्कत आएगी वो अलग बा, बात है, मैं समझाना चाह रहा हूँ। They are three axis, P X P Y P Z, they are along X Y and Z axis. जो हमारा जेड है, they are along, जो जेड वाला है that is the internuclear axis. ये जो ओवरलैप हुआ है, जो वहां मैंने व्हाइट से मार्क किया है वहां पे, this is your sigma bond. अब जो हमारा पी एक्स पी एक्स है, जब वे ओवरलैप करेंगे like this, they are very close, right? जो हमारा रेड वाला है that is those are too close, मतलब जैसे हमारा ये ओवरलैप कर रहे हैं जेड वाले, वो तो सिग्मा बॉन्ड बन रहा है। जब हमारा एक्स एक्स के साथ ओवरलैप करेगा that will result in one pi bond, और जब हमारा ये ओवरलैप करेंगे वाई वाले, that is also going to result in another pi bond. ये तीनों के तीनों तीन एक्सिस हैं बेटा। Let me draw the axis, this is your Z axis. ये इतना छोटा क्यों चल रहा है? हाँ, तो मैं क्या कहता बच्चों, this is your Z axis, this is your से X axis, this is your Y axis. ये जेड है, ये एक्स है, ये वाई है।
पता लगेगा तो।
बच्चों थ्री डी में तुम विजुअलाइज कर जाओगे अपने हैंड से, you make the three axis and you can easily understand कैसे ओवरलैप हो रहा है। समझ आया नहीं आया बच्चों? ये हम ऑनलाइन वाले बच्चों, कितने बच्चों को ये चीज क्लियर है? ये जेड है, ये एक्स है, ये वाई है। देखिए ये तो हमारा, मैं बॉन्ड बना के दिखा देता हूँ। Hold on guys, just a sec, please आवाज नहीं बच्चों। ये जो है they are overlapping like this. One second बच्चों, ये जो हमारा है ये हमारा सिग्मा था, ये हमारे दोनों pi. That is your structure of N two. Clear हुई ये चीज या नहीं हुई बच्चों, ये बताओ मुझे। मेरे ख्याल से क्लियर हो जाना चाहिए। There is one sigma bond and two pi bond. मैंने बताया था जब मल्टीपल बॉन्डिंग होती है तो तुम्हारा क्या बनते हैं, पाई बॉन्ड भी बनते हैं। हाँ या ना बच्चों, ये बताओ ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई? बोलो गाइस, क्लियर हो गया? That is very nice. मा, क्या क्या मान लिया कि है? हाँ ओके गाइस सुनते आओ। अब अच्छा एक चीज आओ बच्चों, देखो अब यहाँ पे पीपी ओवरलैप हुआ, तीनों ही जो है वो पीपी ओवरलैप से बन रहा है। तो मुझे बताओ जो सिग्मा वाला है और पाई है उनमें से स्ट्रॉन्गर कौन सा होगा? स्ट्रेंथ सिग्मा वाले का ज्यादा हो। ठीक है बच्चों, क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई ये बताओ मुझे। कि sigma bond is in general stronger, more overlap region, ये इसमें जो ओवरलैप रीजन है वो ज्यादा है, इन दोनों में कम है जो बाकी दो बनाए हमने। ठीक है बच्चों। अच्छा बाई चांस, बाई चांस में कुछ इस टाइप का बनाता D Z square, D Z square के अंदर मुझे बताओ क्या हमारा कभी पाई बॉन्ड बन सकता है? बना के देखो, डी जेड स्क्वायर में हम क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं? पाई बॉन्ड का मतलब है ओवरलैप रीजन कहाँ पे लाई करना चाहिए बच्चों? गाइस में तुम कैसे ही ओवरलैप करो, ऐसे ओवरलैप करोगे तो you can easily understand ये तो सिग्मा बॉन्ड बनाएगा। जब तुम पाई बॉन्ड बनाने की कोशिश कर रहे हो तो you go for sideways overlap. हाँ है ना बच्चों, क्लियर हो रही है ये चीजें नहीं हो रही है? यार साइडवेज ओवरलैप में ये रिंग हो कर जाएगी, मतलब do you realise दोनों ही, मतलब किसी भी तरीके तुम ओवरलैप करने की कोशिश करो डी जेड स्क्वायर के अंदर तुम्हारा इंटरन्यूक्लियर एक्सिस में there is going to be some overlap region. ये चीज समझ आ रही नहीं आ रही है? किसी भी तरीके ओवरलैप करने की कोशिश करो तुम्हारा इंटरन्यूक्लियर एक्सिस पे ओवरलैप रीजन आके ही रहेगा। हाँ
सर उस वाले में एक्सिस ऐसे हो जाएगी।
हाँ, तो आइडिया is कि डी जेड स्क्वायर में पाई बॉन्ड नहीं बनता। Fact to remember, no pi bond.
सिग्मा बॉन्ड मेरे ख्याल से तुम्हें क्लियर ही है, तो मुझे एक चीज बताओ, अगर मैं ये लेता हूँ, मैंने डी लिया और उसको पी के साथ ओवरलैप करवा रहा हूँ, ओके गाइस, अगर मैंने इस टाइप का ओवरलैप करवाया तो मुझे बताओ ये सिग्मा है या पाई है? सिग्मा है। और अगर मैं ऐसे ओवरलैप करवाता हूँ, is going to result in a pi bond. मेरे ख्याल से यहाँ तक बच्चों को सब कुछ क्लियर हो गया है। किसी बच्चे को कोई डाउट, किसी भी बच्चे को यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं है। अब बच्चों एक काम की चीज जो कि तुम नॉर्मली समझ सकते हो, एच टू बनता है, बनता है, एच ई टू बनता है, नहीं बनता है। हमने कहा हमें एक कर्व दे रखा है, दो कर्व दे रखे हैं rather, potential energy versus distance. Hold on, ये मत कहना कि सर इस टाइप का कर्व तो हम पहले देख चुके हैं, देख चुके हो ना, लेकिन ये वो नहीं है गाइस। ये potential energy versus distance between the two atoms का कर्व है। Potential energy versus distance between the two atom. नहीं ये याद नहीं कर रहा है करना, इसका मैं क्वेश्चन देने वाला हूँ। मुझे बताओ एच टू और एच ई टू में से किसका कर्व कौन सा है?
किसकी है?
Potential energy when the two atoms are at a certain distance from each other. R कम होता जाएगा तो हमारा कर्व दे रखा है, curve of potential energy versus R. Reasoning तुक्का तो नीचे में, तो फिर मत बोलो। Guys, somebody who can give a reason please. H two and H E two, एक कर्व किसी का है, एक कर्व दूसरे का है, तो बताओ।
पहला अगर
हाँ बेटा,
सारा
हाँ नीचे की तरफ जा रहा है। पोटेंशियल एनर्जी कम का मतलब क्या है? मतलब एनर्जी अगर कम हो रही है that means what? Stability.
तो स्टेबिलिटी।
तो फिर दूसरा वाला ही
दूसरा वाला हीलियम का है, पहले वाला हाइड्रोजन का है। Getting the idea not point ये तुम्हें खुद से कंक्लूड करना था। <coughs> क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई बच्चों?
दूसरे वाले में
<coughs> दूसरे वाले में स्टेबिलिटी नहीं है। पोटेंशियल एनर्जी बढ़ने का मतलब है इंस्टेबिलिटी बढ़ना, एनर्जी बढ़ती। <coughs> होल्ड ऑन गाइस, गला थोड़ा बैठ गया। मैं क्या कह रहा था? <coughs> हाँ, मैं कह रहा था जैसे जैसे एटम्स पास आते हैं तुम्हारा बॉन्ड बन रहा है, बॉन्ड बन रहा है, स्टेबिलिटी आ रही है, एनर्जी कम होती जा रही है। ठीक है, H2 में जैसे जैसे पास आते गए पोटेंशियल एनर्जी कम होती गई, स्टेबिलिटी बढ़ती गई। एक पॉइंट पे जाके, इस पॉइंट पे जाके, इस वैल्यू ऑफ आर के लिए क्या हो गया बच्चों, सबसे ज्यादा स्टेबल पॉइंट आ गया, सब स्टेबिलिटी का सबसे हाई पॉइंट आ गया। यहाँ पे सबसे ज्यादा स्टेबल है दो एटम्स, सबसे मतलब एक appropriate distance from each other पे, जो कि अप्रोप्रिएट डिस्टेंस क्या है, ये are not value. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? इस are not value पे you are getting least energy for H2। अब अगर तुम और पास लेके आओगे उन्हें तो रिपल्शन बढ़नी शुरू हो जाएगी और potential energy will increase sharply. मतलब एक तरीके से do you realise जो are not है ये तुम्हारा बॉन्ड लेंथ है। तो रिलेट कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो भाई? जैसे जैसे हाइड्रोजन एटम्स पास आए उनके बीच में बॉन्ड बनता, मतलब बॉन्ड स्ट्रांग होता गया, दूर है बॉन्ड कम बन रहा है, पास आते गए बॉन्ड बढ़ता बनता गया ढंग से और तुम्हारा एनर्जी कम होती गई, स्टेबिलिटी आ रही है ना बच्चों, बॉन्ड ढंग से बन रहा है तो इस पॉइंट पे आके स्टेबिलिटी क्या हो चुकी है, मैक्सिमम। अब अगर तुम जबरदस्ती उन्हें और पास लाने की कोशिश करोगे तो रिपल्शन बढ़ जाएगी, रिपल्शन आनी शुरू हो जाएगी and your potential energy will increase drastically. समझ में आया नहीं आया? तो ये जो are not है बेसिकली तुम्हारा, <coughs> this value of R naught is your bond length. समझ में आया नहीं आया बच्चों? ये हमारा क्या है, <coughs> बॉन्ड लेंथ। क्लियर हुई ये चीजें नहीं हुई? पहले ये बताओ, ये हमारा क्या है, बॉन्ड लेंथ का इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है ये, जब H2 बना। अब He2 में यार He2 तो बनता ही नहीं, बनता ही नहीं, तो जैसे जैसे पास आओगे उनकी एनर्जी बढ़ेगी ही बढ़ेगी। There is no point जहाँ पे स्टेबिलिटी आ रही है। He2 को जब भी अप्रोच करें उनका बॉन्ड बनना ही नहीं कभी, तो उनकी energy will continuously increase when you try to bring them close. ये चीज समझ में आई या नहीं आई बच्चों, ये बताओ मुझे। आ गया? हाँ बेटा बोलो।
पोटेंशियल एनर्जी को एनर्जी से रिलेट करो, एनर्जी ज्यादा स्टेबिलिटी कम। हम कहते हैं रिएक्टेंट में रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना, प्रोडक्ट की एनर्जी कम है, स्टेबल है, मतलब जो हमने पीरियोडिक में पढ़ रहे थे हम, हाँ वो स्टेबिलिटी बढ़ती जा रही है, मतलब पोटेंशियल एनर्जी जितनी कम होगी उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी। पोटेंशियल एनर्जी को सिंपली एनर्जी मान लो, ठीक है ना बच्चों, एनर्जी जितनी कम उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी। किसी बच्चे को कोई भी डाउट यहाँ तक तो बताओ, बोलो गाइस, क्लियर हुई ये चीजें नहीं हुई बच्चों? गुड। हाँ बेटा, are not बेटा इस पॉइंट पे मतलब ऐसे मान के लो ये हाइड्रोजन एटम है, ये हाइड्रोजन एटम है, इनको पास लाना शुरू करा, एनर्जी कम होनी शुरू हुई, एनर्जी कम मतलब एक तरीके बॉन्ड बनना शुरू हुआ, स्टेबिलिटी आनी शुरू हुई। एक पॉइंट पे यहाँ तक आने पे are not आ गया, now the bond is form between them. अब अगर तुम और पास ले जाने लगोगे तो तुम्हारा रिपल्शन होनी शुरू हो जाएगी, मतलब रिपल्शन ज्यादा होगी, अट्रैक्शन तो उतनी थी जितनी थी, रिपल्शन फैक्टर अब बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है ना बेटा, कि जो न्यूक्लियस न्यूक्लियस के बीच में जो रिपल्शन है वो बढ़नी शुरू होगी, और उसके बाद तुम्हारा जैसी रिपल्शन बढ़ जाएगी energy will start to increase. तो बस यही are not है। जब पॉइंट, जब वो पॉइंट जिसपे तुम्हारा पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, that is your, उसके corresponding R is R naught. समझ आया नहीं आया बच्चों? कोई डाउट यहाँ तक? मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी के कॉरेस्पॉन्डिंग जो आर वैल्यू है that is are not. हुआ या नहीं हुआ? <coughs> गाइस क्लियर हो गई ये चीज? Okay, well that is nice. तो क्वेश्चंस करने, कुछ क्वेश्चंस करवा दूँ मैं तुम्हें, आ, बॉन्ड, उसके ऊपर, बॉन्ड डायपोल के ऊपर, वो तो अच्छे लगे होंगे। हाँ
कितने
नहीं, क्वेश्चन तो मैं खुद से बनाऊँगा।
पाँच चार चार पाँच है तो ठीक है सर, ज्यादा है तो सर।
अरे अरे एक काम करते हैं गाइस, यहाँ तक क्लियर है, गुड। कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, एक दो जो मुझे लग रहा है कि करवाने चाहिए, बाकी क्वेश्चन ऑन डायपोल मोमेंट। बच्चों देखो, सुनते आओ, हमें दे रखा है H C L is given to us, dipole moment हमें निकालना है इन डेबाई, डेल हमें दे रखा है is one third the charge on electron and distance is 2 angstrom. We have to find dipole moment in Debye. बताओ बच्चों कितना आएगा?
बहुत आसान क्वेश्चन है बच्चों। हाँ, डायपोल मोमेंट निकालना है इन डेबाई। करो गाइस। बच्चे इतने में तो आंसर आ जाना चाहिए।
सर मैंने डायरेक्टली लिख दिया one point six into ten power minus ten, one third.
हाँ कोई दिक्कत नहीं। गाइस ये चीज समझ आई नहीं आई?
टेन पावर माइनस एटीन का हो
Ten minus eighteen E S U centimetre is one debye. Clear हुआ है नहीं वहाँ? अब सपोजिंग, सुनते आना बच्चों, मैंने बीईओ लिया और हमें दे रखा है बेरिलियम पे charge is one third charge on electron and distance is given to us as 1 angstrom. Answer क्या आएगा?
एक पॉइंट का हाफ
हाँ बिल्कुल, लेकिन अब मैं इस क्वेश्चन को चेंज कर रहा हूं। मैं कह रहा हूं one third the charge if bond was completely ionic. ये one third the charge on electron and one third the charge if the bond was completely ionic. One third of the charge, one third of the charge if the bond was completely ionic. ये हम क्या कहना चाह रहे हैं इससे? कंप्लीटली आयनिक होता तो बेरिलियम पे चार्ज क्या होता?
वन ऑफ इलेक्ट्रॉन
ना बेटा, वन ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। मैंने लिथियम फ्लोराइड तो लिया नहीं है, बेरिलियम ऑक्साइड लिया है।
वो है।
Two times the charge on electron would be the charge if bond was completely ionic. ये चीज समझ आई नहीं आई? If the bond was completely ionic, the charge would be 2 times the charge on electron. उसका 1/3 है ये। समझ आया नहीं आया बच्चों? स्टेटमेंट क्लियर हुई या नहीं हुई?
बच्चों बताओ। One by three into two times the charge on electron into D. इस two times the charge on electron का वन थर्ड है। It is not one third the charge of electron, it is one third the charge if the bond was completely ionic. तो ये स्टेटमेंट बतानी थी मुझे कि स्टेटमेंट का मतलब क्या है। गाइस कुछ क्लियर हुआ है नहीं हुआ ये चीज?
सर उतना ही आ जाएगा जितना आया तो।
हाँ, जितना थ्री पॉइंट आया था उतना ही आएगा। अब एक क्वेश्चन और दे रहा हूं मैं तुम्हें बच्चों, मेरे ख्याल से तो क्वेश्चन आसान ही लग रहे होंगे तुम्हें। बीओ में charge is one third the charge on electron. ये वन थर्ड थ्री दिख रहा है नहीं दिख रहा है? अब दिखना चाहिए। फाइंड परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। बच्चों बताओ गाइस, बोलो कितना आ रहा है?
तीन सौ परसेंट
तो वजन तो आ नहीं सकता। बच्चों सोच के बताओ। There is actual charge.
ऊपर रहेगा ना।
भाई ये क्या हो गया, पीछे आवाज क्या आ रही है? वन सेकेंड। हाँ बेटा सामने, यस मेरे ख्याल से वो तो एग्जिट पहले ही कर गए। गाइस कौन है, म्यूट हो जाओ भाई। राघव प्लीज शांत गाइस प्लीज,
पैसे लग
बच्चों प्लीज शांति। हाँ बच्चों ये बताओ मुझे गाइस, ये हमारा क्वेश्चन है, इसके अंदर परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर पूछा गया है। आयनिक कैरेक्टर का फॉर्मूला क्या था?
Actual upon if uh,
Bond the bond was completely ionic into hundred. Distance मानो डी है कि दोनों में ही डी सेम होगा। हाँ है ना बच्चों? गाइस परसेंटेज निकालने के लिए, परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर निकालने के लिए क्या करोगे तुम? ड्यूड आवाज आ रही है बेटा, पता नहीं क्या बैकग्राउंड में कुछ आवाज आ रही है।
बच्चों देखो, हम one third the charge on electron में, तो क्या हम इसे लिख सकते हैं one by three charge of electron into D. ये क्या है बच्चों?
ये है एक्चुअल।
एक्चुअल डायपोल मोमेंट। अगर कंप्लीटली आयनिक होता what would have been the charge? नलायक हो क्या? अभी तो मैंने बताया था।
अच्छा ये है।
Guys it is going to be two E. हाँ या ना बच्चों? अगर कंप्लीटली आयनिक है it would be two E into D into hundred. This is going to be your answer.
Power minus ten upon two into four point eight into ten power minus ten into hundred.
सही है ऑलमोस्ट, मतलब और वैल्यूज मेरे ख्याल से सही है, एक्सप्रेशन जो तुमने अभी बताया सेम ही आया है। बच्चों ये चीज समझ में आई या नहीं आई? अब इसी क्वेश्चन के अंदर अगर one third the charge electron के बजाय कह दिया होता one third the charge bond was completely ionic, तो परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर कितना आता? If the charge would have been one third the charge if the bond is completely ionic, what would have been the percentage ionic character? हाँ, यहाँ पे न्यूमरेटर में तुम्हारा one by three into two ही आ जाता, बेली थर्टी थ्री परसेंट आ जाता तुम्हारा। हाँ है ना बच्चों?
सिक्सटीन परसेंट आ रहा है।
हाँ बेटा, sixteen point something percent. Guys clarity आई या नहीं आई? आ गई, वेरी नाइस। अब आते हैं हाइब्रिडाइजेशन। बच्चों मैं एक बेसिक चीज बता रहा हूँ, सुनते आओ प्लीज, समथिंग बेसिक जो तुम्हें पता होना चाहिए। अरे सर तो सुन लिया मैंने, उसके आगे मैं नहीं सुन रहा। बच्चों प्लीज शांति शांति शांति। गाइस यहाँ तक क्या पढ़ना है? केमिस्ट्री की तो केमिस्ट्री की बात कर रहे हो तो भी मैं सुनूं, और केमिस्ट्री की बात तुम कर नहीं रहे, तुम तो तीनों। बच्चों प्लीज रिकॉर्ड पे नीचे मुझे आवाज। हाइब्रिडाइजेशन पे आते हैं। हाइब्रिडाइजेशन में सी एच फोर का एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत बार ले रखा है हमने, है ना, इसका स्ट्रक्चर भी पता है हमें। गाइस पहले मुझे ये बताओ, ऐसा स्ट्रक्चर बनाया था मैंने, this is the structure I made, हाँ या ना? Well that is nice, structure बनता भी ऐसा ही है। ओके, अब देखो यार कार्बन की कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, valence shell configuration two S two two P two, हाँ या ना? Do you realise और नॉट कि इसके पास अभी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं?
दो है। जो पी के दो हैं, those are the ones which are unpaired. Very nice. ये हमारा एस रहा, ये हमारे पी के तीन रहे, ये हमारे पी के तीन रहे बच्चों। क्लियर है गाइस यहाँ तक? Now what you have to understand is S में दो और पी के दो, P are the ones which are unpaired, S is not unpaired. तो इस हिसाब से जो अभी हमने थ्योरी पढ़ी उसके हिसाब से कितने बॉन्ड बनाने चाहिए थे? और इलेक्ट्रॉन वाले ऑर्बिटल्स ही बॉन्ड बनाने में पार्ट लेते हैं, तो उसके हिसाब से बंदे को दो बॉन्ड बनाने चाहिए। हाँ है ना? गुड। तो हमारा दो बॉन्ड बनने चाहिए, दो तो नहीं बनने, यहाँ पे बनने हैं चार। So basically you how many unpaired electrons do you need चार बॉन्ड बनाने के लिए? चार अनपेयर्ड चाहिए, चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि उनसे चार बॉन्ड बन सके। हर एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक अलग ऑर्बिटल में पड़ा होना चाहिए। हाँ है ना बच्चों? तो हम क्या करेंगे, इस इलेक्ट्रॉन को उठा के कहाँ पे फेंक देंगे गाइस? इधर फेंक देंगे। हम कहेंगे भाई तू एक काम कर, तू हो जा इसमें, you go into this orbital, खाली ऑर्बिटल में भेज दिया। क्यों भेजा? क्योंकि हमें चार बॉन्ड बनवाने हैं। You need four orbitals with single electron each. हाँ है ना बच्चों, क्लियर हो गई ये चीज? Now it is capable of forming how many bonds guys? Four. That is the reason for its valency four. नहीं तो वैलेंसी कितनी आनी चाहिए थी बच्चों? वैलेंसी आनी चाहिए थी टू। ठीक है गाइस, यहां तो कोई डाउट? मैंने तुम्हें इनर्ट पेयर इफेक्ट करवाया था,
और आपने बोलता कि कुछ तो स्किप हो जाता है।
पता नहीं कि बेसिक बताया था, ये बताया था कि तुम्हारा, अभी बताऊंगा मैं वो अभी बताता हूँ, कोई दिक्कत क्या नहीं।
ब्लॉक वाले
वैलेंसी फोर है, वैलेंसी फोर है अभी कार्बन की, समझ आ रहा नहीं आ रहा बच्चों? ये वैलेंसी फोर क्यों हुई? क्योंकि एस के इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर होके एक हमारा किसमें चला गया, एमटीपी ऑर्बिटल में चला गया। अब हमारे बॉन्ड क्या क्या बनने चाहिए? ये चारों के चारों जो हमारे ऑर्बिटल्स हैं हाफ फिल्ड, एक एस और तीन पी, ये हाइड्रोजन के कौन से ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करेंगे? एस ऑर्बिटल के साथ। हाइड्रोजन का तो वन एस ही होता है ना बच्चों। तो do you realise हमारे पास वन, एक तो एस एस ओवरलैप होना चाहिए, हाइड्रोजन का एस और कार्बन का एस, और तीन हमारे बनने चाहिए कार्बन का पी और हाइड्रोजन के एस। कुछ समझ आया नहीं आया?
एक ये बॉन्ड बनना चाहिए हाइड्रोजन का एस और कार्बन का एस, और तीन बनने चाहिए कार्बन का पी और हाइड्रोजन का S. I mean this is the overlap that should have taken place. हाँ या ना? तो उस हिसाब से एक बॉन्ड <clears throat> एक बॉन्ड कुछ बनना चाहिए था और तीन बॉन्ड अलग बनने चाहिए थे। मतलब there should have been one bond of one type and three bonds of different type, different strength basically. देखा क्या गया कि all bonds are of exactly same type. ये नहीं हुआ, एक वन एस एस और तीन पी एस इस टाइप का overlap was not observed. It was observed all bonds are equivalent in every aspect. हमने कहा ये तो गड़बड़ हो गई, कुछ तो गड़बड़ हुई है जिसकी वजह से तुम्हारा जो ऑर्बिटल्स बने, मतलब जो ऑर्बिटल्स ओवरलैप करे, they were identical in every aspect. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? हमने कहा there is some problem that happened before overlap होने से पहले कुछ ऐसी गड़बड़ हुई जिसकी वजह से सारे bonds equal, they were identical in every aspect. समझ में आ रहा नहीं आ रहा है बच्चों? उस गड़बड़ का नाम है हाइब्रिडाइजेशन। हमने क्या कहा कि ओवरलैप होने से पहले, ओवरलैप किसके साथ, हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप होने से पहले ये ऑर्बिटल्स हो गए मिक्स, ये ऑर्बिटल्स क्या हो गए, मिक्स हो गए। There was mixing of orbitals that took place. और फिर चार नए ऑर्बिटल बने, चार ऑर्बिटल्स मिक्स हुए। मिक्स वही वही समझ लो, अगर तुम्हें मिक्सी वाला मिक्स समझना है तो मिक्सी वाला मिक्स समझ लो। They were mixed up and you got four new orbitals and they were identical in every aspect. एक एस और तीन p orbitals all having a single electron, they mixed up resulting in four new orbitals and those orbitals were identical in every aspect. Clear हुई ये चीज या नहीं हुई? एक एस और तीन पी ऑर्बिटल, इसके चार ऑर्बिटल थे, वो मिक्स हुए, चार नए ऑर्बिटल कूद कूद के बाहर आए and those orbitals were identical in every aspect and it was those orbitals which overlapped with hydrogen का एस ऑर्बिटल। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है?
मिक्सिंग कैसी है? मिक्सिंग के बाद नहीं
मिक्सिंग, हाँ, चार नए बन के आ गए। कैसे? कैसे नहीं होता, हम कहते हो गया, ठीक है ना, हो गया, मिक्सिंग हुई और तुम्हारे चार, मतलब चार ऑर्बिटल्स को हमने डाल दिया मिक्सी में, मिक्स किया, चार नए निकल के आए और अब वो है जो ओवरलैप कर रहे हैं हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ। That is why you are getting every bond same. That is your hybridization. ये जो मिक्सिंग है उसे क्या बोलते हैं? हाइब्रिडाइजेशन बच्चों। हाँ क्या बेटा,
तीन मिनट
हम क्या कहते हैं, सुनते आओ, हम क्या कहते हैं कि जब एक एस और तीन पी मिक्स हुए, ठीक है ना बच्चों, तो जो चार नए ऑर्बिटल बने उनको हम बोलते हैं four S P three hybrid orbital.
समझ गए? पहले मैं स्टेटमेंट लिख दिया यार, हाइब्रिडाइजेशन की डेफिनेशन तो लिख लेने दो गाइस, इतना नहीं होता, हाइब्रिडाइजेशन तो मैं लिखवा के रहूँगा। नहीं बिल्कुल ज्यादा नहीं हुआ बच्चों, मेरे ख्याल से तुम्हें समझ आ गया है हाइब्रिडाइजेशन का क्रक्स तो समझ आ गया ना कि तुम्हारे it is mixing of orbitals, correct, it is mixing. बच्चों शांति रखो प्लीज, इट इज। हाँ बेटा क्या कह रहे हो? वो बाद में, वो तो नेक्स्ट क्लास पूरी सी पे जानी है, लिखने की कोई जरूरत नहीं है। हाइब्रिडाइजेशन की डेफिनेशन लिख दूँ मैं, hybridization is mixing of atomic orbitals resulting, guys please, in new orbitals, जिनको हम बोलते हैं hybrid orbitals. We call, we call them hybrid orbitals, which are identical in every aspect. कुछ समझ में आया या नहीं आया बच्चों? अच्छा बच्चों एक चीज मैंने तुम्हारी स्किप करवा दी थी, वो मैं करवा देता हूँ। सुन, अरे सर का क्या मतलब है? इनर्ट पेयर इफेक्ट मैंने तुम्हें नहीं करवाया था।
तो कराया था।
इनर्ट पेयर इफेक्ट में क्या करवाया था?
स्किप हो जाता है।